करते हैं। ओके चलिए। या तो दूसरा दिन है हमारा। कल जो है शाम को एक क्लास थी आपकी और अभी ये दूसरी क्लास है आपकी। आ, कल शाम को इकोनॉमी की क्लास थी और वापस हम एंशिएंट इंडिया में कंटिन्यू करते हैं, राइट। सो जो है शुरू करते हैं। So this is your second class. हम बात करेंगे पालियोलिथिक एज की, फिर मीजोलिथिक, फिर नियोलिथिक, राइट। एक बार जल्दी से देखते हैं कि कल हमने आ, क्या पढ़ा था। अच्छा, एक और बात, एक और बात इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट कि कल हम लोग बात कर रहे थे डीपीपी की। DPP is nothing but MCQs. MCQs और आपका मेंस का आंसर जो है ना, that is DPP. तो डीपीपी यानी कि आपके एमसीक्यूज, आपका मेंस का जो क्वेश्चन और उसका आंसर है। And third thing is, third thing is is your notes. तो जो मैं पढ़ा रहा हूं उसके हैंड रिटन नोट्स और बेसिकली कंपाइल्ड नोट्स जो हैं वो आपको मिलेंगे नेक्स्ट डे मॉर्निंग तक, राइट। उससे क्या होगा कि जैसे मैंने कल पढ़ाया तो आप लोग घर गए होगे, यानी घर में ही ऑलरेडी, तो जो है आपने उसके बाद वो एनसीईआरटी पढ़ी होगी, मैंने कहा था पढ़ने के लिए, तो वो पढ़ा होगा आपने, जो मैंने पढ़ाया था उसको you know जो भी मार्क किया था वो पढ़ा होगा आपने। तो today you are in the position to actually handle those ten questions, right. Also also एक और रीजन है कि हाँ हम क्यों you know next day करेंगे, यानी आज आपको दस एमसीक्यू मिलेंगे और हर दिन अगले दिन मिला करेगा, राइट। तो उसके दो रीजन है। एक तो मेरी क्लास के बाद नोट्स बनने में थोड़ा टाइम लगता है because high quality takes time, right. तो क्वालिटी नोट्स बनाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। दूसरा, आ, क्योंकि एक्सप्लेनेशन काफी फ्लूइड होता है, तो जैसे कि कल मैं टारगेट कर रहा था कि पालियोलिथिक तक पढ़ा दूं, बट आप लोगों के डाउट्स बहुत सारे थे, इतने सारे बच्चे हैं, इतनी सारी बातें, राइट, है ना। प्लस एक्सप्लेनेशन में कभी कभी you know flow में कुछ चीजें आगे होती हैं, कुछ चीजें पहली क्लास में रह जाती हैं। तो जैसे हम पालियोलिथिक आज पढ़ेंगे तो जो क्वेश्चन सेट थे वो उसमें कुछ सवाल ऐसे थे जो मुझे आज मैं आपको पढ़ाऊंगा, तो वो भी केटर हो जाएगा, राइट, कि अभी आप क्लास में ले लोगे, वो भी पढ़ लोगे, अब वो दस सवाल आपको समझ में आएंगे और जो है you will be able to handle. तो ये हम फॉलो करेंगे एवरी डे, तो ये थोड़ा सा आ, जो है ध्यान रखेंगे। I will not teach NCERT, I will teach NCERT, but फिर भी हमने कल कुछ बात करी थी, एनसीईआरटी पढ़ना है नहीं पढ़ना है, कौन सी किताबें पढ़नी है, कौन सी किताबें नहीं पढ़नी है, स्टडी सोर्सेज क्या होंगे, ये ऑलरेडी कल बात हो चुकी है, आज दोबारा कोई नहीं पूछेगा, राइट। कल हम लोग बात कर चुके, फिर भी अगर डाउट है तो क्लास के एंड में बात करेंगे वापस, ठीक है। अभी क्लास का टाइम इस चीज पे एलोकेट नहीं करेंगे, अंडरस्टूड। साइट से यस नोट्स वगैरह आपको मिल जाएंगे। साइट के नोट्स ऑलरेडी कल क्लास के बाद अपलोड हो गए थे, मैंने देखा था, दोनों नोट्स जो है क्लास के साथ अवेलेबल थे, तो वो आपको मिलता रहेगा जो क्लास के नोट्स हैं। लेकिन हाँ, दो चीजें, एक तो क्लास की स्लाइड्स वो तुरंत मिल जाएंगी, मेरे पढ़ाए हुए जो नोट्स जो बना रहे हैं हम लोग, मतलब जो टीम बनाती है नोट्स, वो आपको अगले दिन मिलेगा, यानी डी प्लस वन। मैं आज पढ़ाऊंगा कल मिलेगा। तो मैं आज जो पढ़ा रहा हूं इसका जो हैंड रिटन नोट्स या बेसिकली कंपाइल्ड नोट्स है वो आपको कल मिलेगा। आज जो मैं पढ़ा रहा हूं इसके एमसीक्यूज कल मिलेंगे, कल जो पढ़ाया था उसके एमसीक्यूज आज मिलेंगे, राइट। तो this is how D plus one हम फॉलो करेंगे, ध्यान रखिएगा। चलिए, हाँ, मैं अपनी हैंडराइटिंग पे फोकस करूंगा। यस, मैंने ये पॉइंट कल भी नोट किया था कि हाँ एक्चुअली बोल्ड जो है थोड़ी सी आदत मेरी कुछ और तरीके से पढ़ाने की थी, तो अब मैं बोर्ड पे जो है वापस बहुत टाइम बाद पढ़ा रहा हूँ और पढ़ाना शुरू कर दिया ऑलरेडी। तो टैब पे बनाता था, बोर्ड, बोर्ड पे पढ़ाता था तब भी टैब पे पढ़ा देता था। तो नाउ थोड़ा सा मैं फोकस करूंगा कि मैं राइटिंग सुधारूं, thank you, ठीक है, <laughs> ओके। और बाकी आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है। डीपीपी के मैंने ऑलरेडी बता दी, बात शुरू करते हैं, रिवीजन की बात शुरू करते हैं। तो हमने अब तक देखा, हमने क्या देखा या आपने क्या देखा? हमने देखा कि सवाल इस चैप्टर से क्या सवाल आते हैं, मैं थोड़ा साइड हो जाता हूं। इस चैप्टर से क्या सवाल आते हैं ये हमने थोड़ी सी बात करी थी। Then जो है हम घुमक्कड़ी सीख रहे थे, तो घुमक्कड़ी में मैंने आपको एक स्टोरी सुनाई थी, आ, जो है मैंने सिखाया था कि हाँ किस तरीके से जो, जो आपका इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट है वहां से हम किस तरह निकले, यहाँ पे कंसंट्रेट हुआ और हमने घूमना चालू किया। तो हमने घुमक्कड़ी की बात करी थी, एक्सप्लोरेशन की बात करी थी कि कहानी यहां पे कहीं इरेक्टस द्वारा चालू हुई और इरेक्टस के बाद ये हम एक्सप्लोर करने लगे, पूरी दुनिया में घूमने लगे। यहां से हमने एक और चीज बड़ी अच्छी नोटिस करी थी कि नॉलेज ट्रांसफर भी ऐसे ही होता है। नाउ एक और चीज अभी और ऐड कर लेते हैं कि नॉलेज ट्रांसफर अगर ऐसे होता है तो कोई नॉलेज अगर यहां पर आ गई है तो यहां पहुंचने में टाइम लगेगा, राइट। तो हो सकता है कि कुछ कैरेक्टरिस्टिक यहां पे डेवलप हो गए, बट यहां तक आते आते उसी कैरेक्टरिस्टिक में 2000 साल लग जाए, पॉसिबल है, because एक जनरेशन दूसरी जनरेशन को सिखाएगी, आगे जाके सिखाएंगे, it takes time. तो नॉलेज ट्रांसफर, एक्सप्लोरेशन, रिसोर्सेज, ये सारी हमने कल बात करी थी। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है हमने बात करी थी कि हम आए कहां से हैं और टेक्निकल स्टोरी में गए थे, ज्योग्राफी का इस्तेमाल किया था। हमने बात करी थी फॉर्मेशन ऑफ अर्थ कहां पे हुआ है, लेकिन सीनोजोइक is something जहां पे हम इंटरेस्टेड थे। सीनोजोइक हमने दो पॉइंट रटे थे, कुछ ही पॉइंट में रटने के लिए कहता हूं। रटा तो क्या था हमने, हमने एक रटा था प्लीस्टोसीन, क्वाटरनरी पीरियड में प्लीस्टोसीन और होलोसीन। प्लीस्टोसीन 2 मिलियन से शुरू हो रहा था और होलोसीन 10,000 बीसी से शुरू हो रहा था। बीसी और एडी कल पढ़ा दिया था हमने, ठीक है। हमने प्राइमेट्स की बात करी थी कि हम प्राइमेट्स से इवॉल्व हुए, प्राइमेट्स में मैन भी आता है जहां से हमारा डेवलपमेंट हुआ। सोर्स ऑफ हिस्ट्री आर्कियोलॉजी मैंने समझाया था आपको। हमने बात करी थी कि हमारा एएसआई यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जब 1880s, 1850s के बाद आया, उसके बाद ये एक्सप्लोरेशन ढूंढाई चालू हुई है और वहां से हमको धीरे-धीरे नॉलेज मिलना चालू हुआ है। उसके पहले हमें ये सारे आइडियाज नहीं थे। तो ये बहुत you can say पिछले 150 साल 200 साल में हमें ये सारी जानकारी हुई है। 150 साल सही वर्ड होगा। Then हमने बात करी थी कि भाई ऑस्ट्रेलोपिथेकस देखा था हमने, कहां गया हमारा ऑस्ट्रेलोपिथेकस? ऑस्ट्रेलोपिथेकस वाज समवन जिन्होंने आज से 50 लाख साल पहले से ढूंढाई चालू करी, एक्सप्लोर करना चालू किया, एक्सप्लोर नहीं कहना चाहिए, एक्सपेरिमेंट करना चालू किया और दिमाग धीरे-धीरे बढ़ने लगा। हम पहुंचे हैबिलिस में। हैबिलिस वो था जिसने स्टोन टूल्स तोड़े, स्टोन को टूल्स की तरह इस्तेमाल करने वाला हैबिलिस लगभग 2 मिलियन साल पहले। और हमारी लिथिक एजेस टेक्निकली यहीं से चालू हो रही है। ज्यादा क्रेडिट हमने दिया इरेक्टस को जो 1.7 मिलियन यानी 17 लाख साल पहले आया, और ये वो है जिसने घूमना चालू किया, घुमक्कड़ यही था।
राइट। और उसके बाद नियांडरथल्स हमने कहा कि एक्सटिंक्ट हो गए थे, लेकिन हाँ होमो सेपियंस सेपियंस यानी कि वाइज मैन, ये वो है जो कि फाइनली, फाइनली सोचने लगा, समझने लगा और कहानी आगे बढ़ी, मॉडर्न मैन की तरफ होमो सेपियंस सेपियंस पहुंचा। तो ये हमने कल कहानी देखी थी, राइट। अब इसे, इसे मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गई होगी। अगेन इसको बहुत टेक्निकली समझने की जरूरत नहीं है, UPSC अभी यहां तक नहीं पहुंचा है, है ना, तो टेंशन नहीं लेना है कि हाँ ये इसको लेके बहुत डिटेल में जाना है, नहीं, इतना मोर देन इनफ है, इससे ज्यादा परेशान नहीं होना है। बाकी ये मूवमेंट हमने देखा था कल, हमने टेक्निकल स्टोरी समझ ली। इंडिया की हमने बात करी थी, हमने कहा था कि रामापिथिकस, शिवापिथिकस पुराने एप्स हमको मिले थे जो कि बेसिकली ड्रायोपिथिकस को बिलोंग करते थे, और हमने बात करी थी हथनौरा की इस डिस्कवरी की, राइट। क्रेनियम हमको मिला है वुमेन क्रेनियम जो कि होमो इरेक्टस है शायद, राइट, 5 लाख साल पहले शायद ये एग्जिस्ट किया करते थे। अब इसमें एक और बात जो है कि most of the sites which we know are of tools. दो चीजों से डिस्कवरी हो सकती थी, फॉसिल्स और टूल्स। ज्यादा डिपेंडेंसी हमारी टूल्स पे है, फॉसिल्स हमको इतने सारे नहीं मिले। आगे जाके हमको मीजोलिथिक के बाद बरियल मिलना चालू होगा, but otherwise the dependency is overall on tools. अब टूल्स में हमने कहा था कि स्टोन टूल्स ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वुड वगैरह बात करी, करी थी हमने। एक ये करंट अफेयर में हमने बात करी थी कि मणिपुर केव खाली करी जा रही, खांकुई, आ, खांकुई केव है मणिपुर में, खांकुई मांगसौर, इसके बारे में थोड़ा डिस्कशन किया था हमने। प्लस हमने बात करी थी तीन एजेस के बारे में, राइट, कि हाँ रॉबर्ट ब्रूस फूट को पहली बार ये 1860 में समवेयर पालावरम में एक एक्स मिला, जहां से हमारी ये कहानी चालू होती है, राइट, ओके। और हम इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे थे, बीसी और एडी का डिस्कशन किया था और हम इस टाइमलाइन को बना रहे थे। अब देखें जरा आप लोगों को कितनी बातें याद है। कल की क्लास कहां मिलेगी? कल की क्लास की रिकॉर्डिंग ऑलरेडी आपके इस ऐप पे, वेबसाइट पे है। कल की क्लास की आप रिकॉर्डिंग भी जाके देख सकते हैं। कल हमने बहुत सारी बातें करी थी जो मैंने अभी ऑलरेडी बताया आपको, जिसमें हमने बिल्डअप किया था पालियोलिथिक का, बिल्डअप किया था कि हम यहां तक पहुंचे कैसे, राइट। तो जिन्होंने कल की क्लास नहीं देखी है, ऑलरेडी 2 घंटे का पाइलअप है, है ना, आज इस क्लास के बाद फटाफट मे बी फास्ट फॉरवर्ड करके जैसे भी देख सकते हो फटाफट उसको देख डालना, राइट। और उसी में हमने सारा सोर्स वगैरह सब कुछ बात करा हुआ है, ठीक है। मुझे उम्मीद है यहां तक की बात याद है। देखें ये टाइमलाइन कितने लोगों को याद है। तो 11,700 से पहले के टाइम को हमने कहा था, बताइए लिखिए कमेंट में, इसको हमने कहा था प्लीस्टोसीन। तो राइटिंग पर ध्यान रखना है, सॉरी, ओके, राइटिंग का फीडबैक याद आ गया मुझे, ओके। सो हमने कहा था कि ये जो टाइम है पहले का प्लीस्टोसीन, और 11,700 से या 10,000 बीसी से क्या चालू होता है भाई, बताइए, लिखिए कमेंट में। दिस इज योर होलोसीन। तो अभी हम लोग होलोसीन एरा में रह रहे हैं, और हमने कहा था कि ये जो लाइन आपको पिंक लाइन दिख रही है, this is your climate change line.
प्लीस्टोसीन वॉज कैसा है, ठंडा है गर्म है ये? Ice age. और होलोसीन जहां पे क्लाइमेट चेंज हो रहा है, टेक्निकली ये हो चुका है वार्म, राइट। एरिड भी लिख सकते हैं बट कहीं कहीं वेट भी है, थोड़ा सा बारिश कम है, सूखा पड़ रहा है, सूखा तो नहीं पड़ रहा है लेकिन हाँ कंपैरेटिवली एरिड हो गया है और वार्म भी है ये। Second, second good, very good, Holocene बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ओके। अब जो हमारा जो दो मिलियन से टाइम चालू हो रहा है, दो मिलियन से ये जो क्लाइमेट चेंज वाला जो समय है, this is nothing but Palaeolithic. अब देखो P A L A E O भी होता है और अगर ये वाला ए ना भी लिखा जाए तो वो भी स्पेलिंग सही है, है ना। तो ये मत कहना अरे सर गलत लिख दिया, <laughs> पालियोलिथिक, ठीक है। तो पालियोलिथिक, और जिस पॉइंट पे हमने एग्रीकल्चर यानी 4000 बीसी पे जहां पे एग्रीकल्चर फिगर आउट किया है, यहां से शुरू होता है आपका नियोलिथिक। ये एक मैक्रो व्यू दे रहा हूं मैं, कल भी बात करी थी हमने। ये वो पॉइंट है जहां पे हमने जिस जगह पे एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करना चालू किया है, पालियोलिथिक, नियोलिथिक, और इसके बीच का जो ट्रांजिशन फेज है, this transition phase is Mesolithic. कल ये इंट्रोडक्शन हमने कर लिया था, आज हम पालियोलिथिक से कहानी चालू करेंगे। या क्या सब लोग साथ में मेरे? एक कोई thumbs up so that I know. अच्छा एक और बात, आप कहोगे सर जैसे अभी किसी ने कहा कि सर, और सही कहा क्योंकि गलत नहीं कह रहे आप, कि सर वो तो 2.6 था। हाँ सही है, 2.6 मिलियन था प्लीस्टोसीन। कई किताबों में आपको 1.6 मिलेगा। अब ये होता क्यों है? ये होता है कि उस कंट्री में, उस कंट्री में जो है ये वाली एज कब चालू हुई, राइट, उसका इंपैक्ट देखो। ये जो लाइनें बनी हुई है ना, ये स्कॉलर्स ने बनाई है। क्या रियल सेंस में ऐसा कुछ होता है? रियल सेंस में क्या इस दिन you know दुनिया बदल जाएगी? नहीं, ऐसा नहीं होगा। रियल सेंस में क्या पूरी दुनिया में एग्रीकल्चर यहां पे आ जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं होगा। तो ये जो सारी जो एजेस हैं ये दूसरे में एक दूसरे के थोड़े कैरेक्टरिस्टिक्स फ्लो करेंगे, ओवरफ्लो करेंगे। रफली अपने समझने के लिए और UPSC को समझाने के लिए हमने स्कॉलर्स ने, और not only like sir सिर्फ UPSC के लिए, इन जनरल स्कॉलर्स ने हिस्ट्री को इस तरह से थोड़ा सा आइसोलेट कर दिया, स्ट्रीमलाइन कर दिया है कि हमको थोड़े कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पे इस तरह के दिखते हैं, कुछ यहाँ दिखता है, कुछ यहाँ दिखता है, कुछ यहाँ दिखता है, कुछ यहाँ दिखता है। इस आइसोलेशन में इस फ्लो को हम समझने की कोशिश करेंगे। This is only for academic purpose. ये स्कॉलर्स हिस्टोरियंस ने इस तरीके से बांट दिया है। रियल सेंस में, रियल सेंस में यस, ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे, अरे ये सॉरी, हाँ सिक्स सही कहा आपने, ये है एग्रीकल्चर, सिक्स थाउजेंड पे एग्रीकल्चर, my bad.
फोर थाउजेंड से चाकोलिथिक चालू मानेंगे हम, राइट। अभी चाकोलिथिक इग्नोर करो, सिक्स थाउजेंड पे नियोलिथिक, ठीक है। हाँ वो थोड़ा दूर था तो दूर बना दिया, राइट। तो सिक्स थाउजेंड से एग्रीकल्चर है, सही कर लेना, हाँ बिल्कुल सही कह रहा हूँ, सिक्स थाउजेंड से एग्रीकल्चर है। अब जैसे जो है यूरोपियन सेंस में एट थाउजेंड से एग्रीकल्चर मान लेते हैं, राइट। हाँ मेरी गलती, सिक्स थाउजेंड से भाई, राइट, यहाँ से चाकोलिथिक है, बताएंगे टाइमलाइन आगे। Now the point is, European sense में इसको थोड़ा और आगे आठ हजार से भी दे दिया जाता है। हमारे सेंस में six thousand is good enough, क्योंकि मेहरगढ़ में सात हजार में हमने एग्रीकल्चर फिगर आउट कर लिया था, ठीक है। तो इसीलिए छह हजार हमारे लिए एग्रीकल्चर की लाइन सूटेबल लाइन है। तो हम लोग इसी को फॉलो करेंगे इररिस्पेक्टिव तुम्हारी किताबों में, और हर किताब में अलग है। ऑक्सफोर्ड पढ़ोगे तो कुछ और लिखा हुआ है, एनसीईआरटी पढ़ोगे कुछ और लिखा हुआ है, उपेंद्र सिंह पढ़ोगे तो कुछ और लिखा हुआ है, है ना। तो सब सही लिखा हुआ है, ठीक है। तो किसी में कुछ ऐसा डाउट करने की जरूरत नहीं है, किसी में कुछ जो है you know debate करने की जरूरत नहीं है, है ना। It's okay, it's all fine. For example यहां पे जो ग्रोथ है ये इनिशियल फेज में बहुत ही स्लो है। अब कुछ लोग इसको दो मिलियन से लेकर चलते हैं कि पालियोलिथिक स्टार्ट हो गया है, कुछ लोग कहते हैं नहीं सर इफेक्टिव पांच लाख पे है, कुछ लोग ढाई लाख पे लेके चलेंगे, राइट। सारी बातें ठीक है, राइट, क्योंकि ग्रोथ बहुत ही स्लो है, तो इसीलिए सारी बातें ठीक है कि चाहे यहां से ले लिया, वहां से ले लिया, वहां से ले लिया, कि सर जब, जब तक मॉडर्न मैन नहीं आएगा तब तक हम पालियोलिथिक की बात नहीं करेंगे। हाँ, modern in the sense sapiens, सारी बातें ठीक है। तो टाइमलाइन पे कंफ्यूज मत होना, हर जगह ईयर अलग अलग लिख के कंफ्यूज मत होना कि सर ये क्या कह रहा है वो क्या कह रहा है। It's all fine. इस लड़ाई में, इस लड़ाई में हमको नहीं पड़ना है। एनसीईआरटी में आठ हजार लिखा हुआ, हाँ लिखा रहने दो, तुम छह हजार लिख लो, क्योंकि हम मानते हैं कि हमारा पहली बार जो खोज हुआ है वो मेहरगढ़ में हुआ है सात हजार में, तो आठ हजार हमारे लिए गलत है, ठीक है। आठ हजार हम नहीं लेंगे नियोलिथिक, छह हजार Neolithic is suitable for us, ठीक है। अगेन आपको कुछ और मानना है मान लो, जैसे कि मैंने कहा कि सारी बातें सही हैं, आपको, आपको लगता है कि एनसीईआरटी में या कहीं और ये लिखा हुआ नंबर मैं इसी को फॉलो करूंगा, ये मेरा फेवरेट राइटर है, हाँ गो अहेड, ठीक है, <laughs> कोई दिक्कत नहीं, आप अपने हिसाब से बना लो। ओके चलो, अभी तो सिर्फ हम टाइमलाइन बता रहे थे, हाँ फिर थोड़ा गंदा हो गया, बट फिर मैं बताऊं क्या लिखा था। पालियोलिथिक, मीजोलिथिक और नियोलिथिक, ये छह हजार की लाइन है, ठीक है। सिक्स थाउजेंड की लाइन पे हमने नियोलिथिक बनाया, ठीक है। बढ़े आगे, हाँ कहां पे क्या यूज करते थे ये कहानी बाकी है, ठीक है, don't worry. चलिए तो आइए शुरू करते हैं, बात हम शुरू करने जा रहे हैं palaeolithic basics. Now palaeolithic, palaeolithic पे आते हैं। पालियोलिथिक की कुछ कैरेक्टरिस्टिक समझते हैं जरा हम पालियोलिथिक। अब जरा तुम बताओगे मुझे, पालियोलिथिक की हम बात कर रहे हैं, कलर चेंज कर लूं? हाँ आप लोग कह रहे हैं कलर चेंज कर लो सर, हाँ तो कलर चेंज कर लेते हैं। ओके अब जरा बताना, क्योंकि मैंने कहा ना हिस्ट्री बहुत ही ज्यादा प्रेडिक्टेबल है। पालियोलिथिक, पालियोलिथिक हम लोग क्या कह रहे हैं, हम लोग कह रहे हैं कि हाँ ये शायद दो मिलियन से चालू हो चुका है और ये दस हजार बीसी तक की कहानी है, काफी कोल्ड होने वाली है।
राइट, काफी कोल्ड होने वाला है। अब ऐसे समय पे सबसे पहले फिलॉसफी को समझो कि हम लोग करना क्या चाहते हैं, राइट। अपन लोग जो है इस समय हमारा मोटिव क्या है, हमारा मोटिव है hunting and gathering, hunting and gathering, right. Hunting हमने सीखी है, हंटिंग सीखी नहीं, सीख रहे हैं, धीरे धीरे सीख रहे हैं। तो मेन मोटिव अगर हम देखें तो हम हंटिंग और गैदरिंग पे डिपेंड कर रहे होंगे। नाउ विल दिस डिफाइन कि हमारे स्टोन टूल्स कैसे होंगे? हम जैसे जैसे एक्सपर्ट हंटर बनते जाएँगे हमारे स्टोन टूल्स धीरे धीरे इवॉल्व होते जाएँगे। इनफैक्ट स्टोन टूल्स का मटेरियल भी इस बात पे डिपेंड करेगा कि भाई शेर का शिकार करने जा रहे हो तो you know थोड़ा सा हैवी पत्थर चाहिए, स्ट्रॉन्ग पत्थर चाहिए, तो उसकी स्ट्रेंथ, साइज, शेप, साइज सब कुछ डिपेंड करेगा कि तुम अचीव क्या करना चाहते हो। दूसरी बात, जब हम हंटिंग कर रहे होते हैं, हंटिंग करते वक्त तो मुझे बताओ कि क्या हम घुमक्कड़ भी रहेंगे, माइग्रेट करते रहेंगे, करते रहेंगे नहीं करते रहेंगे? कहेंगे सर ऐसे कैसे? कल भी हम बात कर रहे थे कि हाँ नोमैडिक लाइफ होगी, बिल्कुल सही बात, टेक्निकली इसको ऐसे लिख लेते हैं कि हाँ ये नोमैडिक लाइफ होगी। क्यों नोमैडिक लाइफ लिखा हुआ भाई, है ना, थोड़ा राइटिंग धीरे धीरे जो है आएगा, ठीक है। तो नोमैडिक लाइफ, तो नोमैडिक लाइफ होगी, घुमक्कड़ होंगे। रीजन, रीजन अब मान लो कि हम, पहली बात तो ऐसा हो सकता है कि भाई हम जिस जानवरों का शिकार कर रहे थे हम लोग उसके पीछे भागे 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 गए, रात हो गई, वहीं सो गए। कौन सा पीछे घर आना है, घर तो है ही नहीं पीछे कोई, राइट। तो कहने का मतलब कि कोई सेटलमेंट जैसा कुछ नहीं होगा, किस चीज के लिए हम कहीं रुकेंगे, राइट। देखो आज के टर्म्स में तुम समझो, आज के टर्म्स में जैसे ही तुम घर खरीद लेते हो, तुमने कहीं पे फ्लैट खरीद लिया, अपार्टमेंट खरीद लिया, पापा ने तुम्हारे अपार्टमेंट खरीद लिया, now he is blocked, he can not leave that city because अब भाई अपना घर है। तो बहुत, जब तक कोई बहुत बड़ा you know अपॉर्चुनिटी नहीं होगा, बड़ा चैलेंज नहीं होगा, तब तक वो, वो शहर नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि वो घर उनको बांधे हुए। वैसे ही यहाँ पर कुछ भी उन्हें नहीं बाँध रहा है। भाई हम जो है किसी लेट से हिरन के पीछे जा रहे थे, जाते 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 उस जंगल तक पहुँचे, वहाँ पे अच्छा लगा, वहीं सो गए, वहीं रहने लगे, अगले दिन उठे वहीं से फिर चालू कर दिया, तो कुछ भी वापस आने के लिए नहीं है। तो यानी कि कोई सेटलमेंट नहीं है, कहीं कुछ रुकना नहीं है, बात समझ में आ रहे हो? तो कहीं घर बनाने की जरूरत नहीं है। हम ऐसे में कहाँ रहेंगे, हम ओपन में रह लेंगे। हम में भी जो है जो घर होगा, कुछ नहीं घर होगा, ओपन में रह लिया, पेड़ पे सो गए, कोई गुफा मिल गई, गुफा में रह लिए। और वो भी गुफा हर जगह ऐसे गुफा तो नहीं बनी हुई है कि हाँ अपार्टमेंट्स बने गुफा में, ऐसा तो है नहीं। तो कहीं गुफा मिल गई तो रह लिया, नहीं है तो पेड़ पे किनारे कहीं you know जो है नदी किनारे कहीं जहां पे पानी वानी मिल रहा है वहीं पे कुछ दिन बिता लिया हमने। प्लस, प्लस बिल्कुल सही आप कह रहे हो कि हाँ रिसोर्सेज, रिसोर्सेज डिपेंड करता है सीजन दर सीजन, सीजन दर सीजन गैदरिंग भी तो करनी है ना। किसी सीजन में जंगल के किसी पार्ट में उग रहा है कुछ फूल, अगले सीजन में अगले पार्ट में कहीं जो है, अ, फल लग रहे हैं तो वहां मूव कर जाएंगे, राइट। हो सकता है हमको कोई शेर दौड़ा दे या शेर किसी जगह बहुत एक्टिव हो जाए, हमें समझ में आ गया इस जंगल में रहेंगे तो शेर खा जाएगा, निकलना पड़ेगा। तो that means कि you will be actually exploring, जो हम लोग शुरू में बात कर रहे थे। There will be n number of reasons. हमारे पास स्टे करने का कोई रीजन नहीं है, क्यों रुके हम किसी भी जमीन के साथ, क्यों लड़े रुके। We will be very mobile and that will be our strength, क्योंकि हम, हम जो है you know जैसे ही कहीं का खाना खत्म हुआ कहीं और आगे चले गए। तो रुकने की जरूरत नहीं है, सेटलमेंट की जरूरत नहीं है। अब मुझे एक एक बात और बताओ, यहां पे जो हम जो लोग होंगे, हमारा पैक होगा, पैक, पैक समझते हो ना, वुल्फ का पैक होता है, we are like hunters, right. तो टेक्निकली इसको बोला गया है कि ये जो सोसाइटी है, this is called as band society, C I E है, है ना, सोसाइटी लिखा हुआ है, this is a band society. पढ़ने में आ रहा है बैंड सोसाइटी, राइट। तो बैंड सोसाइटी का मतलब क्या होता है? तो जैसे म्यूजिक बैंड होता है, चार लोग पांच लोग बजा रहे हैं और जो है you know हो गया, ऑर्केस्ट्रा हो गया। तो उतनी ही बड़ी हमारी क्या होगी, हमारा ग्रुप होगा। हम ऐसे कोई बड़े you know जो है दस हजार लोग बीस हजार लोग साथ में नहीं रह रहे होंगे, मे बी तीस लोग पचास लोग, बहुत ज्यादा हो गया साठ सत्तर हो गया। तो ये जो छोटा सा ग्रुप है ये मोस्टली क्लोज फैमिली होगी। Close family in the sense कि फादर, उनके बच्चे और मे बी फादर का भाई, तो हम ये चार पांच लोग you know रहेंगे, या मे बी मैक्सिमम दस पंद्रह लोग यंग उसमें रहेंगे, मेल रहेंगे, लेट्स से पंद्रह बीस मेल मान लो, and they are the one who will do hunting. क्योंकि अगर हमने नंबर ज्यादा बढ़ा दिए, लेट्स से हम पांच सौ लोग रहने लग गए, तो जिम्मेदारी क्या हो जाएगी? जिम्मेदारी ये हो जाएगी कि भाई सबको खाना खिलाना है। और क्या हंटिंग और गैदरिंग पे क्या हम अफोर्ड कर सकते हैं कि दो सौ लोगों का खाना डेली बने? It is not possible. It's a closed kin, it's a closed family, right? कि हाँ छोटा सा बहुत ही लाइट, एक तो ट्रैवल करते रहना है, राइट, कहीं रह भी नहीं रहे, तो लाइट ट्रैवल करेंगे, कम लोग रहेंगे, so that there is higher amount और you can say higher probability of survival. अगर हम बहुत बड़ा ग्रुप हो जाएगा तो तुम हंटिंग गैदरिंग पे डिपेंडेंट हो, खाना रोज कम करने पड़े, कम पड़ने लगेगा, एंड ग्रेजुअली पता चला you know बचे नहीं, एक्सटिंक्ट हो जाएंगे लोग। तो मे बी जैसे ही पैक हैवी होने लगेगा, may be they will divide कि हाँ भाई सर आप अपना संभालो, हम अपना संभालते हैं, फैमिलीज अलग हो जाएंगी।
राइट। तो this will be called as band society. तो स्टोन टूल की डिपेंडेंसी हमने समझा, बैंड सोसाइटी हमने समझा, हंटिंग गैदरिंग अभी हो रही है ये हमने समझा, थोड़ा बहुत साइड में फिशिंग भी लिख देता हूं, बट अभी फिश इतना डोमिनेट नहीं कर रही। बात समझ आ रही? फिश ऐसा अभी कोई बहुत जो है स्ट्रॉन्ग, uh, इंक्लिनेशन टुवर्ड्स फिश नहीं है, ऐसा कोई डोमिनेशन टुवर्ड्स फिश अभी नहीं है। या ओके, तो ये हमने बात करी पालियोलिथिक की, ये समझ में आया किसी को? 50 से 100 मैक्सिमम, वैसे 50 is a good number, right. Band society कहते हैं इसको। तो क्या क्या सीखा तुमने? हंटिंग सीखी तुमने कि हंटर और गैदरर हैं, राइट, और दूसरा बैंड सोसाइटी है, और तीसरा नोमैडिक है, ना घर है ना बार है ना, ना कोई ऐसा you know दरबार है, ठीक है। तो बैंड सोसाइटी, ये हमने बेसिक चीज समझी पालियोलिथिक के बारे में। नाउ एक और चीज नहीं भूलते हैं कि इस समय जो क्लाइमेट है वो कोल्ड है, तो जो एनिमल्स हैं ना वो भी ऐसे हैं, देखो this is like woolly mammoth, बड़ा सा हाथी, राइट। तो ये डिफरेंट फ्लोरा फौना है, और इनको जैसे आपने अगर 10,000 बीसी मूवी देखी हो तो उसमें इसका शिकार करते हुए आपको दिखाया है। तो फिलहाल तो हमें दिखाई देगा कि मैमथ जो है, मैमथ ये इस तरह के you know आपको शिकार देखने को मिलेंगे, राइट। ओके, दूसरा हमने ऑलरेडी बात करी बैंड सोसाइटी की, हमने बात करी कि ओपन एयर में रह लेंगे, रिवर वैलीज में रह लेंगे, फूड हंटिंग की हमने बात कर ली, एग्रीकल्चर ऑफ कोर्स दूर दूर तक अभी कोई बात नहीं हो रही, कोई हाउस नहीं है, कोई पॉटरी नहीं है, कोई मेटल नहीं है। नॉलेज ऑफ फायर धीरे धीरे आएगा पालियोलिथिक में, राइट। पालियोलिथिक में नॉलेज ऑफ फायर और कल्चर का डेवलपमेंट धीरे धीरे आएगा। तो वापस एक बार समराइज करें, आप बताइए जरा पालियोलिथिक, पालियोलिथिक सुनते ही दिमाग में आता है हंटिंग एंड गैदरिंग। कुछ पॉइंट्स नोट डाउन कर लेते हैं। हंटिंग गैदरिंग, पालियोलिथिक सुनते ही हमें समझ में आता है कि ये है एक बैंड सोसाइटी, राइट। दूसरी बात, फायर आगे जाके यही लोग ढूंढते ढांढते पहुंचेंगे फायर तक। एक चीज और लिख रहा हूं, कॉग्निटिव रेवोल्यूशन, अभी पढ़ाया नहीं है, रुक जाओ। और एक और लिख रहा हूं कल्चर, अभी धीरे धीरे डेवलप होगा, राइट। एक बार पूरा पालियोलिथिक समराइज कर लेते हैं। हंटिंग गैदरिंग, बैंड सोसाइटी, धीरे धीरे फायर भी ढूंढ ही लेंगे, फायर का इस्तेमाल बढ़ने लगेगा। देखो फायर कैसे मिल सकती है, एक मैंने कल एग्जांपल दिया था कि जो आपकी घास है उसके रगड़ने से आग लग गई, तो वहां पे अफ्रीका के ग्रासलैंड में फायर लगना बहुत ही नॉर्मल है। दूसरा तरीका, जब आप ये टूल बनाओगे ना, स्टोन टूल, राइट, तो स्टोन को स्टोन पे मारने के लिए तोड़ोगे, तो जब मारोगे है ना तो कभी-कभी स्पार्क कर जाएगा, तो समझ में आएगा कि ओहो ऐसे फायर बनाई जा सकती है। तो may be acknowledgement of fire हमको आया होगा वो फायर से, जंगल की आग से। लेकिन बनाते कैसे हैं आग, ये हमको पता चला होगा जब हमने जो है पत्थर तोड़ने चालू किए होंगे। तो fire, cognitive revolution, culture, right. अब ये जो दो पॉइंट हैं ये थोड़ी देर में आएगा, तब समझोगे। ओके, तो बात करते हैं तो स्टोन टूल्स, स्पेशली कल भी हमने बात करी थी कि जो स्टोन का जो मटेरियल है क्वार्ट्जाइट है, क्योंकि ये बहुत स्ट्रांग है और इसीलिए इस मैन को क्वार्ट्जाइट मैन भी कहा जाता है। इसके साथ साथ हम धीरे धीरे देखेंगे बोन और वुड का भी इस्तेमाल होने लगेगा। ओके, नाउ अब देखो स्टोन टूल्स जो तुम इस्तेमाल कर रहे हो यहाँ पे, ये किस पर्पस के लिए इस्तेमाल हो रहा है, ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है। तो एनसीईआरटी, मैंने कहा ना एनसीईआरटी भी कवर करनी है मुझे, तो इसलिए ये वाला पार्ट हम यहाँ पे कर रहे हैं। ओके, सो now देखो कुछ चीजें ना बहुत ही you can say intrinsic है, हमारे अंडर आती है। जैसे you know जब ठंड लगेगी तो you figure out कि कुछ तो पहन ले तो फायदा होगा, है ना, है ना। जब जैसे जैसे जो है you know आपकी स्किन जो है बाल कम होने लगेंगे, you realise कि ठंड बहुत ज्यादा है, तो you figure out. जैसे अभी एक मूवी आई थी रेवेनेंट, तो रेवेनेंट में जो है what Leonardo did कि उन्होंने घोड़े को काटा और उसके अंदर जाके सो गए क्योंकि बहुत ठंड हो रही थी। तो जब वो सर्वाइवल मोड में आते हैं ना, तो you figure out all these things कि हाँ you know जो खाल है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ओढ़ सकते हैं, समथिंग पहना जा सकता है, बांधा जा सकता है, समथिंग, है ना। तो gradually you figure out those things. यहाँ भी धीरे धीरे ये होने लगेगा। जैसे कि तुम देखो स्टिचिंग के लिए भी इस तरीके का एक पत्थर इस्तेमाल किया जा रहा है, राइट। डिगिंग के लिए, है ना, कि हाँ आपका कोई पेड़ का रूट है, जैसे हमारे घरों में कांद खाया जाता है, है ना, जिमीकंद सुना होगा आपने, तो कंद मूल, तो ये रूट्स होते हैं जिन्हें आप खोद कर खाते हैं, उसको खोदने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। तो आपके चॉपिंग के लिए जो आप you know fruits वगैरह लेकर आए हैं उसको काटने के लिए, स्क्रेपिंग के लिए, खाल निकालने के लिए, आपने किसी का शिकार किया और फिर उसकी खाल निकाली, और जब खाल निकाली तो दिमाग में आएगा ना कि पहना जा सकता है इसे, राइट। तो स्क्रेपर यूज करेंगे खाल निकालने के लिए, बार्क, पेड़ों की बार्क छीलने के लिए स्क्रेपर यूज करेंगे, अंडरस्टूड। आगे जाके फिर हम एरो हेड वगैरह भी मैन्युफैक्चर करने लगेंगे, ठीक है। वुड का इस्तेमाल देखेंगे हम, वुड जो है यूज होगा आपका, उससे you know उसमें लगा देंगे, क्या बोलते हैं, आ, लकड़ी के आगे मे बी हम आ, कुछ स्टोन का वेपन लगा देंगे और ये बन जाएगा क्या, भाला बन जाएगा। तो ये सारी चीजें धीरे धीरे दिमाग में आने लगेंगी। अब यहां पे जरा ध्यान से देखो, मान लो अगर मैं इस पत्थर को तोड़ूं, right, this is a stone, और इसको हम लोग तोड़ें, तो ये स्टोन जब हम तोड़ेंगे तो एक तो स्टोन का बीच का पार्ट निकाल सकते हैं और एक निकाल सकते हैं चूरा, समझ रहे हो। जब तोड़ोगे तो कुछ छोटा छोटा पार्ट टूट जाएगा और एक इसका कोर पार्ट टूट जाएगा, तो इसको यही कहा जाएगा, इसको कहा जाएगा कोर और इसको कहा जाएगा फ्लेक, कोर एंड फ्लेक, ठीक है। दोनों के टूल्स बनते हैं, अभी थोड़ी देर में बताएंगे। ओके, सो जो है यहां तक हम सारे लोग साथ में।
देखो ये चैट जो है, you know, हम चैट नहीं कर रहे, ठीक है। मैं जहां भी, जहां पे भी मुझे पूछना होगा डाउट्स एंड ऑल के बारे में I ask. It's not like कि मैं कंटिन्यूसली सारी चैट्स पढ़ रहा हूं और मैं रिप्लाई कर रहा हूं, but you can keep on commenting, ऐसा कोई इशू भी नहीं है। ओके, है ना। अब शाम के लेक्चर की टेंशन मत लो, अभी सुनो कि हाँ जो है यहाँ पे मैं क्या समझा रहा हूँ, उसके बाद जो भी डाउट होगा लिखते चलो साइड में कि सर ये डाउट है, ये डाउट है। क्या बैंड सोसाइटी का मतलब ये हुआ कि जो है जैसे आपके अपार्टमेंट्स मान लो, आप अपार्टमेंट्स में रह रहे हो या किसी मोहल्ले में रह रहे हो, तो तुम्हारे मोहल्ले में लेट से 2000 लोग होंगे। क्या 2000 लोग जो सोसाइटी है, क्या 2000 लोग हंटिंग कर सकती है? हमें रियलाइज होगा नहीं, इतना बड़ा पैक हंटिंग नहीं कर सकता। तो ये लोग कैसी सोसाइटी में रहेंगे? छोटी छोटी सोसाइटी में रहेंगे, राइट, कि हाँ सिर्फ 40 लोग, 50 लोग। ऐसी सोसाइटी, ऐसे ग्रुप को बैंड सोसाइटी कहा जाता है। इसी का बड़ा वर्जन क्या होता है? ट्राइब। ट्राइब जानते हो तुम, है ना, तो इसका बड़ा वर्जन ट्राइब है, जो अभी नहीं बनेगा, आगे जाके बनेगा। तो अभी छोटी सोसाइटी है, बैंड सोसाइटी है, ठीक। चलो सुनो ध्यान से। तो हमें क्या समझ में आया, स्टोन को तोड़ के जो उसका सेंट्रल पार्ट है, जो बड़ा पार्ट है, उसको कहा जाएगा कोर, और जो उसका चूरा निकल जाएगा, साइड में छोटा पार्ट बन जाएगा, उसे कहा जाएगा फ्लेक। अब मुझे बताओ कोर काम का है या फ्लेक काम का है, जल्दी बताओ। कॉग्निटिव रेवोल्यूशन अभी नहीं पढ़ा है मैंने, don't worry, right. अभी इस पे फोकस करो, क्लास के अंदर मुझे बताना कि या जब मैं पूछूंगा तो बताना क्या समझ में नहीं आया। कोर काम का, फ्लेक काम का है? कोर फ्लेक, कोर फ्लेक, दोनों काम के। चलो ठीक है, देखेंगे थोड़ी देर में, राइट। तो इस तरीके से जो बड़ा पार्ट बन रहा है that is core, और जो छोटा पार्ट बन रहा है that is flake. तो इस तरीके से जो है हम you know tool बनाने की भी टेक्निक है। जैसे ये क्यों पढ़ा रहा हूं, बहुत ही बेसिक है, और ये एनसीईआरटी का है, ये फोटो दोनों एनसीईआरटी की है, ठीक है। तो एनसीईआरटी मैंने कहा ना पढ़ लेंगे थोड़ा जो भी इंपॉर्टेंट है। तो तुम देखो एक टेक्निक ये होती है कि पत्थर से पत्थर तोड़ दो। तुम कहो सर हम भी करेंगे तो यही करेंगे, अरे तो तुम बहुत मॉडर्न हो यार, कर लोगे, राइट। तो पत्थर से पत्थर तोड़ दो, स्टोन ऑन स्टोन, ऐसा करके एनसीईआरटी ने लिखा है। एक टेक्निक ये है। दूसरी टेक्निक क्या बोला, प्रेशर फ्लेकिंग, है ना। आप देखो एनसीईआरटी दे देगा तुमको ये प्रेशर फ्लेकिंग क्या होता है। प्रेशर फ्लेकिंग में तुम नीचे वाले स्टोन को कहीं पर रख देते हो, जैसे ये स्टोन रख दिया, उसके ऊपर एक दूसरा स्टोन रखो और फिर तीसरे स्टोन से मारो, तो बड़ा प्रिसाइज बनेगा, तुम्हें पता है कहां से क्या निकालना है। तो ये ना, तो ये प्रिसिशन आ रहा है धीरे धीरे। जैसे, जैसे तुमने कभी सुनार को देखा होगा कि हाँ वो बना रहा है, गोद रहा है, है ना, तो बिल्कुल वैसा ही प्रेशर फ्लेकिंग में कोई परकसर होता है, परकसर जिससे मारा जा रहा है, which is more like a hammer, और ये पंच है। अब इससे तुम क्या करोगे कि ये वाला जो पत्थर है इसमें से जहां से भी तुम्हें पत्थर निकालना होगा बड़े प्यार से निकालोगे, तो तुम्हें जिस शेप का टूल चाहिए वो बन सकेगा प्रेशर फ्लेकिंग। और तुम कहोगे सर तो बहुत ही एडवांस हो गया, बहुत बढ़िया बात हो गई। अभी इससे और एडवांस एडवांस काम इन लोगों ने किए हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली हमारे पूर्वज हैं भाई, ये इनके थ्रू ही हम यहां तक पहुंचे हैं, तो बहुत स्मार्ट है भाई ऑफकोर्स।
जैसे कि Levallois technique, discoid core technique. अब लेवलॉइस में थोड़ा सा बता दे रहा हूं। लेवलॉइस होता है कि आप कोर जो है, कोर, या अभी नहीं बताता, थोड़ी देर में बताता हूं जहां पे आएगा, ठीक है। अभी इसको बस सुन लो कि हाँ there are two techniques, Levallois and discoid, जिसमें मैं लेवलॉइस बताऊंगा तुम्हें। बैंड सोसाइटी हमने ऑलरेडी बता दिया, कम लोग होते, 30 से 50 लोग हो गए तो बहुत है। This is called as band society. छोटा सा किन ग्रुप होता है बैंड सोसाइटी, देख रहे हो बस इतना ही लोग, बस, ताकि ताकि इजी रहे, हैंडल कर सके, खाना सबको मिल सके। इससे ज्यादा हो जाएगा तो फिर ज्यादा दिक्कत हो जाएगी, बारात हो जाएगी। तो नाउ तो you will see कि पालियोलिथिक साइट्स जो हैं ऑलमोस्ट हर जगह हैं और बहुत सारी हैं। ये मैप जरा ध्यान से देखने की कोशिश करो, क्या ऐसे जूम कर सकते हैं? नहीं, जूम तो नहीं कर सकते। ओके, कोई बात नहीं, जो है इसको जरा ध्यान से देखो, मैं तुम्हें कुछ नाम दिखा रहा हूं, समझने की कोशिश करना। पहली बात, पालियोलिथिक साइट तुम्हें पूरी इंडिया में बहुत सारी मिलेंगी। क्या हम सारी रट पाएंगे? नहीं, हमें रटना भी नहीं है, है ना, ऐसी कोई जरूरत नहीं है। एक चीज नोटिस करते हैं, पहली बात तो let me change the colour again. Okay, so एक तो यहां पे मिसिंग है एकदम साउथ में, एक दिख रही है अतीरम पक्कम, बट अदरवाइज नीचे साउथ में मिसिंग है। एक यहां पर भी मिसिंग है, ये गोदावरी वाला महानदी गोदावरी ये वाला पार्ट भी मिसिंग है, यहां पे भी कोई साइट नहीं दिख रही। इधर गंगा जमुना साइड भी मिसिंग है, यहां भी कुछ नहीं दिख रहा, कोई साइट नहीं दिख रही। और इधर भी हम देखेंगे तो मोस्टली कम ही दिखेगा, मिसिंग ही दिखेगा हमें। रीजन बताओ क्यों? देखें आपको क्या याद करना है, जो मैंने अभी लिखवाया था ना छोटा, ये जो है पालियोलिथिक साइट्स के कैरेक्टरिस्टिक बोले थे ना कि ये ये कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, वो रटना था, जो मैं लिख रहा था वो लिखना था आपको, वो रटना था। कोई बात नहीं, नहीं लिखा तो अभी आगे फिर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जब मैं कुछ लिखने लगूं तो आप भी स्क्रिबल करते रहा करो। देखो ये मत सोचो कि मैं कहूंगा ये लिख लो, क्योंकि ये उस तरह का नहीं कि मैं डिक्टेट करूं फिर तुम नोट करो, है ना, उसमें टाइम वेस्ट होता है, राइट। Will be like कि हाँ जब मैं कह रहा हूं कुछ तो स्क्रिबल करते चलो, लिखते चलो, गंदा सा नोट्स बनाओ, कोई बात नहीं, तुम ही पढ़ सको खाली। अब ये बताओ ये खाली क्यों है, इन जगह पर क्यों नहीं है, क्यों खाली है ये जगह? ये जो जगह मार्क करी ना गंगा जमुना वाला जो गैंजेटिक प्लेन है, यहां पे कोई साइट नहीं है। इधर भी देखो गोदावरी साइट, यहां कोई साइट नहीं है। इधर भी कावेरी के डेल्टा में आपको कोई साइट नहीं दिखेगी, राइट। आपको रीजन बताना है क्यों।
ओके, चलिए देखिए दो बातें हो सकती हैं। एक तो ये भी बात हो सकती है कि हम लोग अब तक ढूंढ नहीं पाए, पॉसिबल है। जैसे एक आध एक्सेप्शन हमको मिलता है, कल्पीन यूपी is an exception, अभी मत नोट करो, आगे आएगा। ओके, सो यहाँ पे, यहाँ पे देखो एक बात तो ये है कि हम लोग ढूंढ नहीं पाए क्योंकि क्या है कि भाई फर्टाइल एलुवियल प्लेन है, बाढ़ वाढ़ आती रहती तो चीजें दब गई, वी डोंट नो। दूसरा जो प्रोबेबल रीजन हो सकता है, और या फिर कहो पहला रीजन जो हो सकता है, these are dense forest, right, same here, dense forest है और इसको काटने के लिए ना जो है यू नो थोड़ा टाइम लगेगा। अभी we are not ready to actually penetrate into this, right, possible नहीं है कि जंगल साफ करके हम उसमें चले जाएं। प्लस फ्लड वगैरह का खतरा भी रहता ही है, but most importantly dense forest, क्योंकि आपने काटा नहीं अब तक, तो ये पूरी वेजिटेशन बिल्कुल नेचुरल वेजिटेशन एग्जिस्ट करती है और इसीलिए इसमें एंट्री अभी पॉसिबल नहीं है। तो यू विल रियलाइज कि not only this, even Indus के जो जोन है, आपका ये वाला जोन, यहाँ पे कोई सेटलमेंट टाइप का हमें अब तक नहीं मिल रहा है। ओके, तो यहाँ पे आप देखिएगा कि alluvial plains of the Indus and the Ganga, southern Tamil Nadu और hilly areas of the Western Ghats, right, in, in fact Western Ghats में भी आपको कई जगह साइट्स नहीं दिखेंगी, रीजन ये था। चलिए खैर बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। सुनाओ, पालियोलिथिक जो तुम चीजें पढ़ रहे थे, तुमने क्या क्या पढ़ा? Palaeolithic, band society, stone tools वगैरह की हम बात कर रहे हैं। पालियोलिथिक को भी तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक है आपका लोअर पालियोलिथिक, एक है मिडिल पालियोलिथिक, एक है अपर पालियोलिथिक। समझते हैं, दो मिलियन से आपने कहानी चालू करी थी और आप इसे मीजोलिथिक तक लेके जाना चाहते हो, कहां तक? टेन थाउजेंड बीसी तक, राइट। साथों साथ बनाते चलो, अच्छा लगेगा, राइट। टू मिलियन। अब हम क्या कह रहे हैं कि टू मिलियन से रफली टिल वन लाख, या फिर कई जगह वन पॉइंट फोर लाख भी लिखा हुआ है, मैंने कहा ना इन सब चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो दो मिलियन से वन लाख या one point four lakh years ago जो टाइम है, that is called as lower palaeolithic. One lakh से या वन पॉइंट फोर लाख से फोर्टी थाउजेंड तक का जो टाइम है, that is called as middle palaeolithic. और फोर्टी थाउजेंड से टेन थाउजेंड बीसी का जो टाइम है, that is upper palaeolithic. Lower palaeolithic, middle palaeolithic, upper palaeolithic बना लो भैया।
Right, lower, middle and upper Palaeolithic. अब ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स जो है ये जो ग्रोथ यहाँ से you know जो है हमारी खोज चालू होगी, हमारे लेट्स से होमो इरेक्टस या होमो हैबिलिस की जो खोज चालू होगी, ग्रो करना चालू करेगा, तो वो धीरे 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 करके ग्रो करेगा, राइट। और यही रीजन है कि इस दो मिलियन को लोग अलग अलग जगह अलग अलग टाइम देते रहते हैं। कोई कहेगा पांच लाख से शुरू कर लो सर, क्या ही फर्क पड़ता है। At this point lower Palaeolithic, क्या हम ये बात सारे लोग समझ सकते हैं कि लोअर पालियोलिथिक में हम कम समझदार होंगे, मिडिल पालियोलिथिक में और समझदार हो जाएंगे, अपर पालियोलिथिक में बहुत समझदार हो जाएंगे? क्या ये बेसिक सी है? या इतनी बातें समझ में आ रही होंगी कि हम धीरे धीरे समझ रहे हैं। तो lower Palaeolithic, middle Palaeolithic, upper Palaeolithic. Lower Palaeolithic is the point जहां पर हम लोग, अच्छा बाय the way ये पूरा ही पालियोलिथिक है और इसके साथ मैं लिख सकता हूं कि इस पूरे समय में हम लोग हंटर रहे हैं, गैदरर रहे हैं, और क्या रहे हैं, और क्या लिख दूं इसमें, बैंड सोसाइटी लिख दूं, बैंड सोसाइटी भी रही है। या ओके ओके, तो lower Palaeolithic. Now we must understand कि दो मिलियन से इस एक लाख या एक लाख चालीस हजार के बीच में हम अभी you know बिल्कुल ही चीजें फिगर आउट ही कर रहे हैं, एकदम शुरुआत है। तो ये वो समय है जब हम लोग कोर टूल्स का इस्तेमाल करेंगे। भाई पत्थर को तोड़ा और जो बड़ा पार्ट बन गया वो लगा कि अरे तो बड़ा है तो ज्यादा काम आएगा, तो हमने कोर टूल्स का इस्तेमाल किया। क्या ये क्वार्ट्जाइट होगा? ऑफ कोर्स क्वार्ट्जाइट है, क्योंकि हमको यही लग रहा है कि ये स्ट्रांग है, तो क्वार्ट्जाइट भी है ये। लोअर पालियोलिथिक में कोर टूल्स का इस्तेमाल हो रहा है और क्वार्ट्जाइट, और हम इस टूल्स को बेटर करते जा रहे हैं। इनिशियली हमारी जो जरूरत है, इनिशियल हमारी जरूरत है एक तो हैंड एक्स की, ये लिख सकते हो बातें, हमें जरूरत है चॉपर की और हमें जरूरत है क्लीवर की। Hand axe, chopper, cleaver. Hand axe क्या होता है? हैंड एक्स कुछ नहीं है, हैंड एक्स is like पत्थर को आपने तोड़ा और उसको इस तरीके से बना दिया और यहां से पकड़ लिया, ऐसे पकड़ लिया और ये हैंड एक्स बन गया, राइट। एक्स है कुल्हाड़ी है जिसमें लकड़ी नहीं लगी, हाथ लगा हुआ है, तो हैंड एक्स हो गया। अब किसी को मारना है, जाके आप ऐसे मार दीजिए।
ये पालियोलिथिक भी है और ये एरा प्लीस्टोसीन भी है। पालियोलिथिक हिस्ट्री के टर्म्स में है, प्लीस्टोसीन ज्योग्राफी के टर्म्स में है, होलोसीन आगे ज्योग्राफी के टर्म्स में जो समय है उसे होलोसीन कहा जाता है, राइट। हमारे टर्म्स में, हिस्ट्री के टर्म्स में उसे मीजोलिथिक नियोलिथिक कहा जाएगा। बात समझ आ रही है, राइट? ओके, तो यहाँ पे, यहाँ पे इनिशियल फेज में अभी जो स्टोन टूल बनाने चालू हुए हैं, बिल्कुल बेसिक कोर टूल का इस्तेमाल हो रहा है, हैंड एक्स, चॉपर और क्लीवर का इस्तेमाल हो रहा है। Hand axe, chopper, cleaver. Okay, तो आइए देखिए, तो हम बात कर रहे हैं लोअर पालियोलिथिक। लोअर पालियोलिथिक में तुम्हें दिख रहा है चॉपर और biface, this is hand axe. देख रहे हो, यहां से पकड़ लो और ये हैंड एक्स बन गया, बिल्कुल ही बेसिक, राइट। चॉपर और एक और चीज लिखना चाहो क्लीवर, राइट, इसमें क्लीवर और लिख लो। तीन तरह की चीजें हम इस्तेमाल कर रहे हैं। पत्थर कौन सा है ये? मोस्टली क्वार्ट्जाइट, राइट, है ना, कोर टूल का इस्तेमाल हो रहा है। अब यही तुम मिडिल पालियोलिथिक में पहुंचोगे तो कहानी बदल जाएगी, तुम्हें स्क्रेपर दिखने लगेंगे। अभी तुम और आगे जाओगे अपर पालियोलिथिक में तो तुम्हें ब्लेड दिखने लगेंगे, बुरीन्स दिखने लगेंगे। बट फिलहाल अभी हम रहते हैं लोअर पालियोलिथिक में। लोअर पालियोलिथिक, लोअर पालियोलिथिक अभी जो मैं डायग्राम बना रहा था उसी का डायग्राम का माइंड मैप वर्जन है ये, कि पालियोलिथिक में हम लोग बात कर रहे हैं लोअर पालियोलिथिक, कोर टूल्स हमने सीखा यहाँ पे, और हमने लिखा इसमें लोअर पालियोलिथिक में हैंड एक्स, क्यों बार बार बोल रहा हूं, रट जाए तुम्हें, chopper, cleaver. By the way तुम इस पेज का प्रिंट आउट भी निकाल सकते हो, तुम्हारे ऑलरेडी नोट्स में भी है, ठीक है। एक खाली इस पन्ने का प्रिंट आउट निकाल लो, भले पूरे नोट्स का प्रिंट आउट मत निकालो, एंड जो है इसी में लिखते चलो, राइट। अब ये 2.5 लाख लिखा हुआ है, तुम इसको 2 मिलियन लिख लो चलेगा, 5 लाख लिख लो तब भी चलेगा। तो ये वो टाइम है 2 मिलियन से एक लाख चालीस तक जहां पे तुम यूज कर रहे हो हैंड एक्स, चॉपर, क्लीवर। हमारी अंडरस्टैंडिंग ये भी कहती है कि हाँ ये होमो इरेक्टस होना चाहिए मोस्टली, ऐसा नहीं कोई और नहीं होगा, बट हाँ मोस्टली होमो इरेक्टस होना चाहिए। अब इसकी साइट अगर तुम देखो लोअर पालियोलिथिक में, लोअर पालियोलिथिक में हम देखें तो साइट्स अगर हम देखें तो एक हमको साइट दिखेगी बोरी, हंसगी, ईसमपुर। अब अगेन ऐसा नहीं कि हमें सारी रटनी है, हम 2 या 3 रट लेंगे, राइट। 2 या 3 रटने के जो है you know cleaver क्या होता है, अच्छा ये बताना रह गया। क्लीवर होता है कि हाँ जो है it's more like थोड़ा सा हैवी सा टूल जिसको मार के किसी को तोड़ के अलग करना है, खाली वो तोड़ने के लिए, दो पार्ट में क्लीव करने के लिए, तो that is cleaver. तो फिलहाल तो 2 या 3 साइट हम रट डालेंगे, एक हंसगी और ईसमपुर ये कर्नाटका में और बोरी महाराष्ट्र में। एक राजस्थान की साइट और रट लो डिडवाना, तो देखो ये डिडवाना लिखा हुआ है, डिडवाना रेड कर लेते हैं इसको, this is Didwana, right, है ना। यहाँ पे देखिए दिख रहा है बोरी, ये महाराष्ट्र में बोरी दिख रहा है। यहाँ पे देखिए हंसगी दिख रहा है, और हंसगी बेसिकली पड़ता है गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट में। इसी हंसगी में ईसमपुर भी है। इससे ज्यादा नहीं रटेंगे, ठीक है। तीन साइट किसी भी टाइम में रट के खोल छोड़ देंगे, ठीक है। तो वापस आओ, तो हमें क्या समझ में आया यहाँ पे कि हाँ बोरी, हंसगी, डिडवाना, हंसगी के साथ ईसमपुर इन कर्नाटका और लिख लेते हैं, that's it. Bori is in Maharashtra, Didwana is in Rajasthan, and we are done with, we are done with lower Palaeolithic. जरा इसको जो है एक बार एब्जॉर्ब करो, बताओ कि ये चीज समझ में आई कि नहीं आई। ना निवासा महाराष्ट्र में, बट मैं कहा नहीं ना मैंने निवासा, मैंने जो दो तीन साइट बोली है, देखो साइट साइट भीमबेटका, साइट साइट चोपानी मांडो, वहां पे क्या है कि वहां पे तुम्हें लोअर पालियोलिथिक भी मिलेगा, मिडिल भी मिलेगा, जो है तुम्हें जो है अपर भी मिल जाएगा, राइट। तो उसमें पालियोलिथिक मतलब मीजोलिथिक मिल जाएगा, आगे नियोलिथिक मिल जाएगा। तो क्या है कि एक ही जगह पे काफी टाइम तक लोग रहते रह गए होंगे। तो हम ऐसी साइट्स को टारगेट ना करते हुए, राइट, ऐसी साइट्स को टारगेट ना करते हुए हम जो है ऐसी साइट्स पढ़ेंगे जो कि थोड़ा सा वहां की कैरेक्टरिस्टिक लगे। सिमिलरली डिडवाना भी वैसे आगे तक रहती है, ओके, ठीक है, है ना। तो बस इतनी बात समझो, फिर से एक बार बता रहा हूं मैं तुम्हें कि हम जो पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं लोअर पालियोलिथिक एज। पेन फिर से चेंज कर दूं, एक सेकेंड। हम पढ़ रहे हैं लोअर पालियोलिथिक एज, हमने इसमें सीखा कोर टूल्स, इससे भी हमने बनाया बिल्कुल ही बेसिक चीजें, हैंड एक्स, हमने बनाया चॉपर, हमने बनाया क्लीवर, एंड, एंड हमने कुछ साइट्स की बात करी, बोरी, हंसगी, ईसमपुर, डिडवाना। इतना, इतना कम से कम तुम्हें लोअर पालियोलिथिक के बारे में पता होना चाहिए। दो तीन साइट जिसे तुम कैरेक्टराइज कर सको, राइट। ऑफ कोर्स बहुत सारी साइट है, मैं नहीं कह रहा कि यही तीन साइट है, हम दो तीन टारगेट करेंगे बस। Yeah, so what we are doing over here, we are talking about lower Paleolithic age. Lower Paleolithic age traits or characteristics are that it is known for core tools only, core tools, hand axe, chopper, cleaver. Major sites or the important sites which we should remember is Bori, Hunsgi, Didwana, Isampur. Hunsgi, Isampur both are in Karnataka, Didwana is in Rajasthan, Bori is in Maharashtra.
या I know बहुत क्यूरियोसिटी है सर, इन्होंने बोलना शुरू किया नहीं शुरू किया, अरे रुक जाओ थोड़ी देर रुक जाओ, ग्रो करने दो, तुम भी अभी फिगर आउट करना, अच्छा अभी हाँ ये इतना ही आता है, अच्छा ओके, तब बात समझ में आएगी, तब इवोल्यूशन दिखेगा। अब यही सारी बात कर देंगे समझ में नहीं आएगा फिर, है ना। ओके चलिए, तो हमने बात कर ली लोअर पालियोलिथिक की कहानी और आगे बढ़ाते हैं। लोअर पालियोलिथिक में एक और बात ऐड करते हैं, एक्यूलियन टूल्स। ये ऑलरेडी कल ही डिस्कस कर लिया था। फ्रांस में एक जगह है सेंट एक्यूल, वहां पे ना हमको ऐसी हैंड एक्स मिली है, देख रहे हो। अब इस हैंड एक्स की खास बात यह है कि ये सिमेट्रिक है। सिमेट्रिक समझते हो, किधर से भी देखो एक जैसा लगे, यही इसकी खास बात है। तो जो सिमेट्रिक हैंड एक्सेस है इनको you know एक्यूलियन कह दिया गया कि अरे एक्यूलियन टूल्स हैं, और कुछ भी नहीं है। कहीं लिखा होगा सोहानियन टूल्स, कुछ नहीं, सोहान, सोहान वैली जो है, है ना, सोहान वैली में कुछ टूल्स मिले हैं, सिमिलर टूल्स अगर मिले तो सोहानियन टूल्स हो गया, वहां के टूल्स को सोहानियन टूल्स कह दिया जाएगा। तो बस वो वही टेक्निकल नाम है और कोई कहानी नहीं है, राइट। तो फिलहाल तो एक्यूल में हमको हैंड एक्सेस मिली है। तो एक्यूलियन सुनो तो basically it is about lower palaeolithic age, Acheulean, but ये कंटिन्यू करेगा आगे भी। ऐसा नहीं कि देखो आगे जाके हम लोग हैंड एक्स बनाना छोड़ देंगे। वापस आओ, अगर हमें यहां हैंड एक्स बनाना आता है तो यहां भी तो बनाएंगे ही ना, भले हम उसका यूजेज कम कर दें, कुछ और अच्छा फिगर आउट कर दें, पर डिस्कार्ड थोड़े कर देंगे। तो यहां की नॉलेज में तो एडिशन ही होना है, तो एक्यूलियन टूल्स हमको आगे भी मिलेंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेंगे। बात समझ में आ रही है या? तो एक्यूलियन टूल्स आगे भी रहेंगे। एक्यूलियन टूल्स यहां की थोड़ा कैरेक्टरिस्टिक माने जाते हैं कि हैंड एक्सेस वगैरह यहां पे रहती हैं। ओके, अब इसके अलावा देखो साइट्स और भी हैं, हिरन वैली है गुजरात में, अभी कोई बेलन वैली कह रहा था मिर्जापुर में, हाँ भाई सही कह रहे हो आप, आप ये दो तीन में ये रट लो, राइट। नर्मदा वैली यस, एक अतीर पक्कम, अतीरम पक्कम जो है आपका तमिलनाडु में है, आप ये रटना चाहें ये रटने। भीमबेटका बहुत ही बेसिक साइट है, हर एरा में मिलेगी, मत रटो, रटो इसे, क्योंकि बट ये हर एरा में रहती है, हर टाइम में रहती है। चलिए, तो हमने बात करी लोअर पालियोलिथिक की, कहानी आगे बढ़ाते हैं, मिडिल पालियोलिथिक पे आते हैं, राइट, मिडिल पालियोलिथिक। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि इसके पहले क्या हम लोग कम्युनिकेट करते थे, क्या हम लोग बातें करते थे, राइट। अगर मैं ऐसे आई आई ओ टाटा का करते रहते तो क्या हम आज ये डिस्कशन कर पा रहे होते, क्लास हम कर पा रहे होते? नहीं, ये क्लास हम नहीं कर पा रहे होते। तो this language is important, right, this language is very very important. कहां पर, where did we find out और वेयर did we figure out कि हाँ this is how we are going to speak, right. In fact सबसे बड़ी बात है कॉम्प्रीहेंड कर पाना, राइट, एंड एक्सप्रेस कर पाना।
तो दो चीजें, एक तो मैं एक्सप्रेस करूं और दूसरा तुम समझ लो, दोनों बातें इंपॉर्टेंट है ना दोस्त, राइट? कि हाँ ये इसको कुछ कह रहा है और ये इसको समझ पा रहा है, ये एक्सप्रेस कर पा रहा है और ये भाई समझ पा रहा है, ये दोनों ही चीजें इंपॉर्टेंट है। ये कब होना चालू हुआ? अभी तक we were more about survival, lower palaeolithic is more about survival कि हमने हैंड एक्स बनाना सीख लिया है, हंटिंग वगैरह, अब थोड़ा सा खाना पीना चलता है। Now it's like we will gradually figure out more things and this is the time lower middle Paleolithic. Middle Paleolithic में आते आते यानी लगभग आज से एक लाख साल पहले, और टेक्निकली इसे सत्तर हजार से चालीस हजार कहा जाता है, सत्तर हजार साल पहले समवेयर एक नया इवेंट चालू हुआ विच इज कॉग्निटिव रेवोल्यूशन। कहोगे सर स्पेलिंग, अरे बोल तो रहा हूं दोस्त, कॉग्निटिव रेवोल्यूशन लिखा हुआ है, राइट। कॉग्निटिव रेवोल्यूशन चालू हुआ। कॉग्निटिव रेवोल्यूशन कि मैं कह पाऊंगा और तुम समझ पाओगे। उसके पहले मे बी क्लिक लैंग्वेज चल रही हो। अब कोई तुमसे बोले सर इसके पहले कोई कम्युनिकेशन था ही नहीं, दैट इज इम्पॉसिबल दोस्त। जब जो है आज एनिमल्स जो है आपस में इंटरेक्ट कर सकते हैं तो उस समय भी हमारी कोई क्लिक लैंग्वेज चलती होगी ना कि हाँ भूख लगी है ऐसे करके, मतलब टाटा दो बार कर दिया तो भूख हो गया, टाटा तीन बार कर दिया मतलब जाओ यहां से, कुछ भी ऐसी मीनिंग रही होगी। But, but language, right, language like language जैसे हम आज बात करते हैं, राइट, ये चीज जो है you know बाद में आएगी। हाँ, तो ये कॉग्निटिव रेवोल्यूशन सत्तर हजार से चालीस हजार नहीं रटना है, तुम बस ये ध्यान रखो कि ये कब हुआ है, मिडिल पालियोलिथिक में। पालियोलिथिक के बीचों नहीं, पालियोलिथिक का जो मिडिल वाला फेज है, मिडिल पालियोलिथिक एज, वहां पर हमने लैंग्वेज डेवलप करी, वेरी इंपॉर्टेंट। तो मिडिल पालियोलिथिक चीज एज में दो चीजें इंपॉर्टेंट है, एक तो फ्लेक टूल्स और दूसरा कॉग्निटिव रेवोल्यूशन। थोड़ा इसको एब्जॉर्ब करो। अब तक हमारी डिपेंडेंसी हुआ करती थी कोर पे, लेकिन हमको रियलाइज हुआ कि जो छोटा सा जो चूरा टूटा है ना, ये तो हल्का है, ये ज्यादा अच्छा है, राइट, इसको इस्तेमाल क्यों नहीं कर लेते हैं। तो वो जो चूरा हम लोग तोड़ रहे थे फ्लेक, इस एज में हमको रियलाइज हुआ कि इसका भी कुछ बनाया जा सकता है, इसकी भी बढ़िया बढ़िया चीजें बनाई जा सकती हैं, right. And we started using flake tools as well. ऐसा नहीं कि ये छोड़ दिया, लेकिन हाँ एडिशन ऑफ फ्लेक टूल्स। अब जब फ्लेक टूल्स इस्तेमाल करने लगेंगे तो ऑटोमेटिकली कोर टूल्स की संख्या कम हो जाएगी, राइट, फ्लेक टूल्स की संख्या बढ़ जाएगी, क्योंकि ये हल्के हैं, आसान है। सोचो इसका तुमने ब्लेड बना दिया, अब वो पियर्स करना आसान है, राइट। अब सोचो हैंड एक्स से शिकार करना और एक ब्लेड मिल जाए और उसको किसी जानवर को भोंकना क्या आसान होगा। तो हमें रियलाइज होगा कि अरे ये फ्लेक टूल्स तो बहुत बढ़िया चीज है, इसके पहले हमने क्यों नहीं फिगर आउट किया। तो तुम टेक्निकली देखोगे ये जो टाइम है एक लाख चालीस हजार से चालीस हजार, ये जो एक लाख साल का समय है, या लेट से एक लाख से चालीस हजार, साठ हजार साल का समय है, ये जो टाइम है ना, अब हमारा दिमाग और तेज चलने लगा है, राइट। अब हम कोर टूल देखते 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 एक्सपर्ट हो चुके हैं। Now we know कि फ्लेक टूल्स से भी गेम खेला जा सकता है, राइट। और दूसरा, यही वो समय है जहां पे हमने बातें करनी शुरू करी, जहां पे हमने अपने आप को एक्सप्रेस करना शुरू किया, अपने इमोशंस एक्सप्रेस करना शुरू करे, एंड सामने वाले ने समझना भी चालू किया। ऐसा नहीं कि मैं एक्सप्रेस कर रहा हूं तुम समझ ही नहीं रहे हो, नहीं, दोनों साइड जो है, दोनों साइड है, ये जो है टू साइडेड है कि हाँ वो कह भी रहा है और सामने वाला समझ भी रहा है। ये चीज यहां से चालू होती है। तो आइए समझते हैं। सुनाओ, तो 1960 में पहली बार एच डी संकालिया साहब ने ये स्टैब्लिश किया कि इंडिया में भी ये एज एग्जिस्ट करती है। उन्हें कहां पे ये मिले, ये जो औजार हैं, ये फ्लेक्स हैं, फ्लेक टूल्स, इनको कहां मिले? इनको मिले नेवासा में। तो इसीलिए इस एज के साथ एक नाम जुड़ा हुआ है कि this is Nevasan industry. और इसीलिए मैं नेवासा को कहीं और नहीं पढ़ाना चाहूंगा, क्योंकि नेवासन इंडस्ट्री कहा गया है। अब भले नेवासा में लोअर पालियोलिथिक के भी अवशेष मिलते हो, right, maybe Nevasa also has you know the, the artifacts of a lower Paleolithic age, but I'm more interested in placing Nevasa in Middle Paleolithic. Reason, H D Sankalia called this age as Nevasan, Nevasan industry. Plus एक और वर्ड यहीं पे जुड़ा हुआ है, लूनी इंडस्ट्री। अब इसे इंडस्ट्री क्यों कहते हैं? कोई भी जो साइट तुम रट रहे हो ये दो तरह की होती है। एक होती है हैबिटेशन साइट और एक होती है फैक्ट्री साइट। हैबिटेशन साइट वो है जहां पे आप कुछ टाइम के लिए रुक गए, खाने पीने लगे, रहने लगे। हैबिटेशन मतलब रहना, कॉग्निटिव रेवोल्यूशन पढ़ा रहा हूं दोस्त, रुक जाओ, राइट। हैबिटेशन मतलब रहना, राइट। फैक्ट्री साइट वो है जहां पर, जहां पर तुम स्टोन टूल्स बना रहे हो। जरूरी नहीं कि ये जगह रहने के लिए भी उतनी अच्छी हो, कि व-, वहां पे ना स्टोन बहुत अच्छा मिलता है, तुम वहां गए, वहीं पे तोड़फाड़ करी, स्टोन्स निकाला, वापस आ गए, हैबिटेशन साइट में रहने लगे। कुछ ऐसी साइट होंगी जो फैक्ट्री भी है और हैबिटेशन, ऐसी साइट को कहा जाएगा हैबिटेशन कम फैक्ट्री साइट। अब हमको कैसे पता चलता है कि भाई ये फैक्ट्री साइट है? तो जब हम लोग खुदाई करते हैं और हमको वो डिस्कार्डेड चूरा मिलता है कि तोड़ा गया था और ये तो बेकार हो गया, फेंक दिया तुमने। अब जैसे तुम कारपेंटर के शॉप पे जाओगे तो तुम्हें बुरादा मिलेगा, खूब टूटी हुई लकड़ी, खराब लकड़ी मिलेगी, डिस्कार्डेड मिलेगी कि भाई इसका कुछ नहीं बन सकता। ऐसी चीजें अगर हमको पत्थर मिले तो फैक्ट्री हो गई। ऐसी चीजें जहां रहने का भी अवशेष है और फैक्ट्री का भी अवशेष है, that will be called as habitation cum factory. तो हैबिटेशन कम फैक्ट्री साइट हो जाएंगी, ऐसी भी साइट्स होंगी। कहीं पर फैक्ट्री बहुत वृहद है, बहुत सारे स्टोन्स हैं, है ना, बहुत सारे तुम्हें स्टोन टूल्स मिल रहे हैं, इसको इंडस्ट्री कह देंगे।
राइट। और कभी कभी एक्साइटमेंट में भी, कभी कभी एक्साइटमेंट में जो है आर्कियोलॉजिस्ट कह देता है कि ओहो मैंने जीवन में इतना बड़ा ढूंढ लिया है तो इंडस्ट्री है। तो नेवासन इंडस्ट्री, लूनी इंडस्ट्री, ऐसी ही इंडस्ट्रीज हैं जहां पे हमें बहुत सारे टूल्स मिल रहे हैं, राइट, नेवासन इंडस्ट्री और लूनी इंडस्ट्री। तो खैर यहां पे एक टूल जो तुम्हें ऐड करना है अपनी लिस्ट में वो है scraper. Of course they figured out blades as well, right, लेकिन स्क्रेपर्स और पॉइंटर्स ये सबसे ज्यादा डेवलप हुआ। तो this is, these are pointers and scrapers कि खाल छीलने के लिए, बार्क छीलने के लिए, स्क्रेप करने के लिए सबसे ज्यादा इस्तेमाल या सबसे ज्यादा तरीके के जो टूल्स हमको मिले हैं, हमको मिले हैं pointers and scrapers, right, right, okay. तो ये, ये हमारा डेवलपमेंट हुआ टूल साइड। टूल साइड वापस आते हैं, हमने क्या सीखा? पहली बात तो फ्लेक टूल्स, और इसी में लिख लो क्या, स्क्रेपर, पॉइंटर भी लिखना चाहो तो लिख सकते हो, पॉइंटर्स, स्क्रेपर और पॉइंटर्स। दूसरी चीज की बात करते हैं कॉग्निटिव रेवोल्यूशन। यहां तक कोई doubt? All okay? Remains of habitation, animal butchery हो सकता है, एनिमल काटा है आपने वहां पे, राइट, हाइट्स आप क्रिएट कर रहे हो, उससे हो जाएगा। आ, दोस्तों यार जो है ये इंटरनेट का थोड़ा फिगर आउट करो तुम लोग, है ना। कल भी आप लोग कह रहे थे कि इंटरनेट का थोड़ा थोड़ा इशू है, है ना, तो वो चीज़ थोड़ा सा फिगर आउट करिए आप अपने एंड पे, या फिर टीम को आप बोलिए, I don't know कैसे सॉल्व होगा, बट, uh, because जो है, uh, ये थोड़ा सा हाई रेजोल्यूशन चाहिए होगा सो that अभी आप इसे पढ़ पाओ ठीक से, अंडरस्टूड? क्योंकि बहुत सारा कंटेंट है, उसे बहुत you know हर चीज़ जूम कर करके अगर हम बड़ा करेंगे तो this will take a lot of time, creation as well and teaching as well, और उसका मैक्रो व्यू, माइंड मैप तो थोड़ा ऐसा दिखेगा। तो कुछ लिमिटेशंस जो है हमें समझनी पड़ेंगी एक दूसरे की, और जो है अकॉर्डिंगली आपको थोड़ा फिगर आउट करना पड़ेगा। यहाँ तक हम सारे लोग साथ में हो तो कॉग्निटिव रेवोल्यूशन की बात आगे बढ़ाते हैं। इंडस्ट्री वाला फिर से बता दो, मैं क्या कह रहा था कि जैसे मान लो कहीं पे लेट से प्लेटो है, वहां पे बहुत बड़े बड़े पत्थर हैं। अब तुम्हें, तुम्हें क्या करना है, तुम्हें बनानी है बढ़िया सी ब्लेड, क्योंकि ऐसा कहीं दुकान पे मिल तो रही नहीं है, तुम्हें बनानी पड़ेगी, या बढ़िया सा तुम्हें स्क्रेपर बनाना है तो तुम वहां जाओगे, पत्थर तोड़ोगे बड़ा सा पहले, फिर उसमें से फ्लेक निकालोगे, फिर उसको घिस के बढ़िया सा स्क्रेपर बनाओगे, राइट। अब जो तुमने जो घिसा और जो चूरा निकला उसे वहीं छोड़ा है और तुम चले आए, क्योंकि तुम्हारे, तुम्हें स्क्रेपर चाहिए था, मिल गया, वापस आ गए। बट वो जो सब चूरा वूरा है सब छोड़ा है वहां पे। तो जब हम लोग you know ऐसी कोई साइट ढूंढते हैं जहां पे हमें सिर्फ और सिर्फ पत्थर तोड़ने के अवशेष मिलते हैं, ऐसा एक्सकेवेशन होता है कि सिर्फ ऐसी चीज निकल रही है कि टूटे हुए पत्थर पड़े हैं, that is a factory site. बहुत सारा पड़ा हुआ है तो उसी को इंडस्ट्री कह दिया जाता है।
कि ऐसा एरिया कि भरा ही हुआ है, ऐसा लग रहा है कि यू नो यहाँ पे फैक्ट्री लगी थी और लोग यहाँ बना के बेचते थे, ऐसी फीलिंग आ जाए। सही में कोई नहीं बेचता था क्योंकि अभी चीज़ें शुरू नहीं हुई है, लेकिन फिर भी अगर ऐसी फीलिंग आ जाए, in that case we call it as industry as well, right. तो वैसे ही नेवासा इंडस्ट्री की बात सुनी हमने। ओके, बाय द वे यहाँ पे दो साइट ऑलरेडी हमारी हो चुकी हैं, एक थी नेवासा और दूसरी है लूनी। कम से कम दो साइट हम ऑलरेडी रट चुके हैं क्योंकि नाम ही इनको इस तरीके से दिया गया, नेवासा एंड लूनी। अब इसके अलावा पोटवार और नर्मदा और लिखा हुआ है, रटना चाहो रटो, वरना खाली नेवासा और लूनी से भी चलेगा। Now again coming back to cognitive revolution. Okay, so cognitive revolution क्या कहानी है? तो देखो बायोलॉजिकली भी हमारी जो बैकबोन है वो और इरेक्ट हो गई, हम और एफिशिएंट होने लग गए इस टाइम तक आते आते। But most importantly cognitive revolution कहा जाता है कि ये हुआ है सत्तर हजार से तीस हजार के बीच में, राइट। इस दौरान आपका कॉग्निटिव रेवोल्यूशन हुआ है। अब इससे फर्क क्या पड़ता है, आइए समझते हैं। नाउ अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं डिटूर सा भी लूंगा और मैं बात करने जा रहा हूं लैंग्वेज की, कि हमारी ये भाषाएं कैसे डेवलप हुई। अब हम सिर्फ और सिर्फ लिथिक एजेस तक लिमिटेड नहीं रहेंगे, हम आगे तक की बात करेंगे, ठीक है। तो लिंग्विस्टिक बैकग्राउंड, तो हमारी भाषा कहां से आई, लैंग्वेज कैसे आई, जरा इस चीज का डिस्कशन करते हैं, राइट। तो हमारे, अ, ग्री-, जो है, अ, जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन, इन्होंने पहली बार प्रपोज किया था कि वी शुड एक्चुअली सर्वे कि हमारे देश में, इंडिया में, हमारे देश में, नॉट उनके देश में, हमारे देश में, आ, जो है, आ, कितनी भाषाएं हैं। जैसे हमारे गांव में कहावत है कि हर सोलह गांव पे भाषा बदल जाती है, राइट। फॉर एग्जाम्पल तुम इधर से अगर देखना शुरू करो तो दिल्ली में जो लैंग्वेज है, हिंदी जो बोली जाती है वो काफी फास्ट है, राइट। लेकिन जैसे ही आप अवध की तरफ बढ़ते हैं, लखनऊ की तरफ बढ़ते हैं, लैंग्वेज थोड़ी स्लो हो जाती है और वो बहुत आप आप कह के बात करने लग जाते हैं। उससे आप धीरे धीरे और बिहार की तरफ अगर आप जाने लगे, देवरिया साइड अगर आप पहुंचे, राइट, और स्पेशली जो है लेट्स से, अ, भोजपुरी एरिया में या लेट्स से, अ, जो है Deoria is a good example, वहां तक आप पहुंचेंगे तो लैंग्वेज की जो स्पीड है वो और स्लो हो जाएगी, राइट। कि जो है दे will, दे विल से लाइक कि जो है, यू नो रौरे कहाँ जाते हैं, ऐसे तरह से रौरे सुना, तो वो और ज्यादा स्लो हो जाएगा। तो वो जो स्पीड है वो डिपेंड कर रहा है, राइट, कि वो कितनी दूरी है। तो जैसे जैसे आप कहीं से दूर जाते जाएंगे भाषा बदलती जाएगी। मैंने आपको कुछ सिखाया, आप आगे गए, आप कुछ और चेंज कर बैठे, आप आगे गए, कुछ और चेंज कर बैठे। अगेन फॉर एग्जाम्पल जो है अगर लेट से, आ, आप ऑटो में बैठे और आपने ऑटो वाले से बोला कि भैया थोड़ा डिटूर ले लो, राइट, है ना, रूट पे मत चलो, थोड़ा सा डिटूर ले लो। अब ऑटो वाला might not know this word detour, right. तो जो है you know he can make his own word. किसी और सवारी से जब वो बात करेगा कि सर डिटार कर लेंगे आज, क्योंकि उसने कुछ सुना, उसका जो भी अंडरस्टैंडिंग है वो उस हिसाब से उसको इंटरप्रेट करेगा और उस वर्ड को चेंज कर देगा। एंड दैट्स हाउ लैंग्वेज जो है, लैंग्वेज बदलती रहती है। तो ये सर्वे, यू नो, उस सर्वे किया गया, कुछ साढ़े पांच सौ डायलेक्ट्स हमारे यहां बोले जाते हैं। Now this is not important right now. What is important?
कि ग्लोबल लेवल पे अगर हम देखें तो चार भाषाओं के मेन, चार भाषाओं के मेन हमको वेव नजर आती हैं। एक है आपकी ऑस्ट्रो एशियाटिक, दूसरी है तिब्बतो बर्मन, तीसरी है द्रविडियन और चौथी इनके पीछे चली गई है सर के पीछे, विच इज आर्यन, राइट। तो चार वेव हैं, ऑस्ट्रो एशियाटिक, तिब्बतो बर्मन, द्रविडियन और आर्यन। मैं इसको लिख देता हूं वरना आप कहोगे दिख नहीं रहा। तो पहली वेव है ऑस्ट्रो एशियाटिक, ऑस्ट्रो एशियाटिक, और इस तरह प्रोसेस को समझते हैं। ऑस्ट्रो एशियाटिक, दूसरी है तिब्बतो बर्मन, तीसरी है द्रविडियन और चौथी है इंडो आर्यन। हम थोड़ा लैंग्वेज समझना चाह रहे हैं कि हमारी भाषा कैसे आई, स्टार्टिंग फ्रॉम कॉग्निटिव रेवोल्यूशन। जब ये चार नाम रट डालो जल्दी से, Austro Asiatic, Tibeto Burman, Dravidian, Indo Aryan. Dravidian, Indo Aryan तुम पहले से जानते हो, राइट। उसके ऊपर जो दो नाम है ऑस्ट्रो एशियाटिक और तिब्बतो बर्मन, ये दो नाम और रट डालो, राइट। तो ऑस्ट्रो एशियाटिक, तिब्बतो बर्मन, द्रविडियन और इंडो आर्यन। तो नाउ यहां पे आओ वापस। तो अभी जब तुम इंडिया को देखो और लैंग्वेज अगर देखो इंडिया की, तो हमारे साउथ में द्रविडियन लैंग्वेज बोली जाती है। ये जो ब्लू पार्ट दिख रहा है ये आज भी द्रविडियन भाषा बोली जा रही है, ऊपर इंडो आर्यन बोली जा रही है। हमारे हिमालयन साइड में जो हमारी हिमालयन बेल्ट है उसमें तिब्बतो बर्मन बोली जा रही है और कहीं कहीं पॉकेट्स में ऑस्ट्रो एशियाटिक बोली जा रही है। तो जो blue pockets, purple pockets, actually purple pockets तुमको दिख रहे हैं, this is Austro Asiatic, right. This Himalayan belt is Tibeto Burman, north में इंडो आर्यन जैसे हिंदी बोली जा रही है तो इंडो आर्यन, और साउथ में द्रविडियन लैंग्वेज जैसे कि तमिल, मलयालम एंड ऑल। बट ये हुआ कैसे, ये मिक्सिंग कैसे हुई, आइए समझते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं ऑस्ट्रो एशियाटिक की। मान लेते हैं कि ऑस्ट्रो एशियाटिक का जन्म लेट से यहां पे कहीं हुआ, राइट, और इसने आगे वाले को बताया, इसने आगे वाले को भाषा बताया, इसने आगे वाले को बताया, आगे वाले को बताया, आगे वाले को, आगे वाले को, आगे वाले को, जहां तक भी चला जाए वो। तो इस तरीके से पहली वेव आई ऑस्ट्रो एशियाटिक, राइट। अब ये एकदम पहली वेव है तो सोचो इसमें कॉम्प्लेक्सिटी भी कम होगी या फिर ये उतना मॉडर्न एंगल पे नहीं होगी जितना हमारी आज की लैंग्वेजेस होंगी या बेसिकली आर्यन लैंग्वेज होगी। तो ये पहली वेव है ऑस्ट्रो एशियाटिक जो कि इस तरीके से मूव हुई। यहाँ के लोग आज भी, कुछ लोग आज भी ये बोल रहे होंगे। तो इस लैंग्वेज का अगर रेमिनेंट हम देखें तो आज भी साउथ एशिया में, साउथ ईस्ट एशिया में ये लैंग्वेज बोली जा रही है। This is Austro Asiatic. और इंडिया में आज भी इसकी भाषाएं हैं। इंडियन सब कॉन्टिनेंट में अगर आप देखें तो मुंडा और मॉन खमेर, ये दो भाषाएं, ये दो भाषाएं जो है संथल्स बोलते हैं मुंडा, राइट, तो नॉर्थ मुंडा साउथ मुंडा है। उसके अलावा मॉन खमेर जो है खासी हिल्स में, जैंतिया हिल्स में, नॉर्थ ईस्ट साइड में और निकोबार आइलैंड में ये दो भाषाएं बोली जाती हैं, मुंडा एंड मॉन खमेर। तो ऑस्ट्रो एशियाटिक की मुंडा और मॉन खमेर इंडिया में आज भी बोली जा रही है, राइट। ये बिल्कुल ही इनिशियल वेव है, बिल्कुल पहली वेव है, राइट, पहली वेव। अब दूसरी वेव जो आपकी आई, दूसरी वेव शायद you know उसका ओरिजिन शायद इस तरीके से हुआ यहां पे कहीं, और जो हमारे हिमालयाज हैं वहां के लोगों ने ये भाषा सीखी। अब वो जैसे भी माइग्रेशन से हुआ, राइट, लेकिन ये जो भाषा थी which is Tibeto Burman, ये सेकेंड वेव थी। इसने बहुत ज्यादा येलो वेव को यानी ऑस्ट्रो एशियाटिक को इंपैक्ट नहीं किया होगा। देन थर्ड वेव की एंट्री होती है which is your Dravidian wave. कहते हैं द्रविडियन वेव की जो स्टार्टिंग है वो ईरान साइड से, राइट। अब ईरान साइड से तुम समझो फिर से तुमने एक वेव लानी चालू करी, लेट से यहां पे ओरिजिन रखा तुमने और एक नई वेव चालू करी तुमने। आगे की जनरेशन ने आगे को बताया, पीछे की जनरेशन को पता चला, आगे जाते गए, आगे जाते गए और आगे जाते चले गए। हो सकता है कुछ इधर भी गए हों, पॉसिबल है। तो पहली चीज नोटिस करने लायक कि जो नई वेव आई उसने पुरानी वेव को भी you know overlap कर दिया, वो पुरानी वेव उसके पीछे छुप गई। यानी कि अब ये जो लोग हैं ये सब क्या बोलने लग गए, द्रविडियन बोलने लग गए। आप कहेंगे सर ऐसे कैसे हो सकता है, हमारी साउथ की लैंग्वेज है, नॉर्थ में कैसे जा सकती है वहां पे। चलिए इसका एग्जांपल समझिए आप। तो ब्राहुई जो है, ब्राहुई ये है अर्लीस्ट फॉर्म जो कि पाकिस्तान में बोली जाती है। अगेन जिनको द्रविडियन लैंग्वेज नहीं पता, द्रविडियन लैंग्वेज जैसे कि एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं तो द्रविडियन लैंग्वेज मतलब आज जैसे तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, राइट, ये सारी द्रविडियन लैंग्वेजेस हैं, राइट। अब इसका एग्जाम, इसका देखो तुम ओरिजिन, तो ब्राहुई जो है पाकिस्तान में बोली जा रही है, नॉर्थ में बोली जा रही है, इसका मतलब उधर से आई थी ये। तो हमारे पास जो एविडेंसेस हैं उससे पता चलता है कि ये कहीं तीस हजार साल पहले, तीस हजार साल पहले शायद ईरान साइड से या मिडिल ईस्ट साइड से इंडिया की तरफ आई होगी और नीचे के जो लोग हैं, जो हमारा साउथ इंडिया है, वहां पे लोग बोलने लगे। आज भी ये ईरान में, अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में, तुर्कमेनिस्तान में बोली जाती है, which is again the proof कि जो द्रविडियन लैंग्वेज का उद्भव है वो कहीं नॉर्थ में हुआ है और फिर वो नीचे साउथ में परकोलेट हुआ है।
इनफैक्ट झारखंड में उरांव और कुरुख, राइट, ये दो लैंग्वेजेस भी जो है आपकी द्रविडियन लैंग्वेजेस हैं। तो ये हो गई आपकी तीसरी वेव। अब आते हैं चौथी वेव पे। चौथी वेव यानी कि आपके आर्यंस। आर्यंस का उद्भव कहीं स्टेपीज में हुआ। अब जरा ज्यादा ध्यान से सुनो। अब यहीं से वो लोग यूरोप भी चले गए, एक ईरान भी आ गया इधर, ईरान साइड, राइट, ऐसे ले आओ ईरान साइड, और यहीं से इंडिया साइड भी चले आए। और अब ये तीसरी वेव है जो शायद आज से 4000 साल पहले समवेयर, और ये ऊपर नॉर्थ में ये वेव लैंग्वेज वाइज डोमिनेट करेगी। अब ऐसा नहीं कि देखो थोड़ा बहुत इधर उधर पुराना कलर भी रह जाएगा, इसीलिए हमें बीच में उरांव, कुरुख ये सारी लैंग्वेजेस भी दिख रही हैं, राइट, है ना। मुंडा हमको दिख रही है कि मुंडा, खासी, है ना, वो, वो रेमिनेंट लैंग्वेजेस हैं पुरानी वाली वेव की, वो भी रह गई हैं। लेकिन ओवरऑल जो भी नई वेव आएगी वो डोमिनेट करेगी। तो जो रेड वेव तुम्हें दिख रही है यही एक्चुअली क्या है, यही इंडो आर्यन है। अब इनिशियली जो तुम्हारी वैदिक संस्कृत है, वैदिक संस्कृत, वो यही वेव है। इसी में से निकलेगी पाली, प्राकृत, अपभ्रंश। इसी में से और आगे आप मिडिवल तक जाएंगे तो आज की जो मॉडर्न लैंग्वेजेस हैं, हिंदी, बंगाली, गुजराती, एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सारी लैंग्वेजेस इंडो आर्यन से निकलेगी, या राइट। तो ये इस तरीके से आपकी वेव्स आ रही हैं। इंडो आर्यन जैसे कि मैंने कहा कि this is like recent phenomena 2000 BC के आसपास। अगर हम द्रविडियन की बात करें तो शायद वो 30,000 के बाद हुआ है। ऑस्ट्रो एशियाटिक शायद 50,000 के आसपास हुआ होगा। तो यानी जो अब अभी हम कॉग्निटिव रेवोल्यूशन पढ़ रहे हैं, cognitive revolution is more about Austro Asiatic, कि जो पहली लैंग्वेज जो डेवलप हुई, पहली वेव जो डेवलप हुई, that was Austro Asiatic. एक बार जल्दी से समराइज करते हैं इसको। तो हमने समझा कि हम कॉग्निटिव रेवोल्यूशन जो ला रहे हैं ये हमारा मिडिल पालियोलिथिक में कहीं you know 30,000 से 40,000 के बीच में है कॉग्निटिव रेवोल्यूशन, जिसमें लैंग्वेज जिसका सबसे बड़ा प्रूफ है, जिसमें Austro Asiatic, Tibeto Burman, Dravidian, Indo Aryan. Austro Asiatic इस जगह का पार्ट है, बाकी की लैंग्वेजेस आगे आएंगी।
राइट, है ना। ऐसा नहीं कि ये अब देखो लैंग्वेज एक बार पढ़ रहे हैं तो पढ़ के खत्म करते हैं, ये तो होगा नहीं कि ये यहाँ पढ़ा दूं फिर वो आगे एक और पढ़ा दूं, इससे अच्छा एक बार में हमने चारों पढ़ लिया। तो फिलहाल Austro Asiatic was the first wave, आ गया, हाँ, Austro, Austro Asiatic was the first wave, जिसमें इंडिया में अगर हम देखें तो मुंडा और मोन खमेर ये दो लैंग्वेजेस आज ही बोली जा रही हैं। बाकी South East Asia side Austro Asiatic का पूरा वर्चस्व दिखाई देता है। इसके अलावा सेकेंड वेव जो आई थी वो तिब्बतो बर्मन थी। तिब्बतो बर्मन में हमको दिखाई देगा कि हमारी जो हिमालयन बेल्ट है उसमें तिब्बतो बर्मन बोली जा रही है। देन द्रविडियन की एंट्री हुई, प्रूफ है कि पाकिस्तान में ब्राहुई बोली जाती है, ये कहीं से एंट्री हुई थी यू नो मिडिल ईस्ट या ईरान साइड से, मिडिल ईस्ट या ईरान से एंट्री हुई थी तीस हजार साल पहले। ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान एटसेट्रा आज ही बोली जा रही है। आपकी जो साउथ इंडियन लैंग्वेजेस हैं तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, ये सारी द्रविडियन है। नॉर्थ में भी उरांव और कुरुख झारखंड में बोली जा रही है, जो दोनों द्रविडियन है। इंडो आर्यन की हमने बात करी, इंडो आर्यन में हमने समझा कि भाई ये जो लैंग्वेज है ये आपकी ईरान साइड ही बोली जाएगी, दार्दिक कश्मीर साइड भी, और इंडो आर्यन यानी जो हमारे इंडिया में आई है। इंडिया में अगर आप देखिए तो संस्कृत, वैदिक संस्कृत, फिर वैदिक संस्कृत की बात करी, प्राकृत, पाली, अपभ्रंश, एंड देन आपकी जो मॉडर्न लैंग्वेजेस हैं हिंदी, बंगाली, असमीज, उड़िया, मराठी, गुजराती, ये सारी लैंग्वेजेस एक्चुअली इसी में से निकली हैं। ओके, सो जो है अगर आप इस चार्ट को देखिए, है ना, ये चार्ट थोड़ा सा और देख लेते हैं, तो ये बेसिकली आर्यंस का बिल्कुल उद्भव है। तो this is proto Indo European, ध्यान से सुनना ये बात, प्रोटो इंडो यूरोपियन। तो जो अभी तुम मैप में ये देख रहे थे कि हाँ यहां से निकले और यूरोप भी चले गए, तो यूरोप में भी जितनी लैंग्वेजेस हैं सबका रूट यही है। ईरान की जो लैंग्वेज मेन लैंग्वेज है उसका रूट भी यही है, हमारी हिंदी संस्कृत का भी रूट यही है। तो हम सारी लैंग्वेजेस ऑलमोस्ट सेम मदर को बिलोंग कर रहे हैं, सेम रूट को बिलोंग कर रहे हैं। तो एक्चुअली इसी रूट से तुम्हारी एनाटोलियन, सेल्टिक, तो स्कॉटिश, आयरिश, राइट, देन जो है आपकी Indian languages Punjabi and all, आपकी ईरानियन लैंग्वेजेस चाहे वो खुर्दिश हो, पर्शियन हो, तजकी हो, राइट, आपकी रोमानियन लैंग्वेज चाहे Romanian, Italian, French, Catalan, Spanish, Portuguese, सब इसी में से हैं। एंड देन आपकी स्लाविक लैंग्वेज जो है आपकी यूक्रेनियन, रशियन, सब इसी का पार्ट है। एंड जर्मन लैंग्वेजेस भी सारी इसी का पार्ट है, Danish, Swedish, etcetera etcetera. And that is the reason आपको लैंग्वेज में बहुत सारे शब्द कॉमन दिखते हैं, क्योंकि ओरिजिनली हम सारे लोग जो है वहीं से आ रहे हैं। सारी जो लैंग्वेज है वो बेसिकली जो सारे, सारे लोग नहीं, जो आर्यन लैंग्वेज है वो बेसिकली आपकी वो ब्लैक सी या फिर स्टेपीज के पास से जो है आ रहे हैं। और जैसे मदर, तो मदर इंग्लिश में भी तुम मदर कह रहे हो, लैटिन में भी जो है यू नो मैटर कह रहे हो, मैटरनल कह रहे हो, और इधर इंडिया में भी तुम माँ कह रहे हो, है ना, मातृ कह रहे हो। सिमिलरली फादर के लिए तुम पितृ यूज कर रहे हो, फादर, पैटर्नल, पैटर, पितर, ये सारे वर्ड क्यों मैच कर रहे हैं? वो इसलिए मैच कर रहे हैं कि रूट सेम है, ओरिजिन सेम है। तो ये हमने जो है।
ये हमने जो है कॉग्निटिव रेवोल्यूशन खत्म कर दिया है मिडिल पालियोलिथिक। मिडिल पालियोलिथिक फिर से तुम बताओ कि क्या क्या सीखा तुमने मिडिल पालियोलिथिक में। मिडिल पालियोलिथिक में एक तो हमने बात करी फ्लेक टूल्स की, जिसमें हमने समझा, क्या समझा, स्क्रेपर। और दूसरा मिडिल पालियोलिथिक में कॉग्निटिव रेवोल्यूशन आ गया है, जिसमें चार भाषाएं, हालांकि ऑस्ट्रो एशियाटिक मिडिल पालियोलिथिक को बिलोंग करेगी, लेकिन बाकी सारी भाषाएं धीरे धीरे आती रहेंगी, राइट। ओके, तो यहां पे थोड़ा सा मुझे बताओ कि क्या हम सारे लोग क्लियर हैं या, या कोई बात नहीं समझ में। अभी मैं पूछो सर ब्राह्मी कहां से आई? अरे सब ब्राह्मी स्क्रिप्ट है दोस्त, है ना, लैंग्वेज नहीं है ब्राह्मी, ठीक है। वो वक्त आएगा, वो भी पढ़ाऊंगा, है ना, वो कल्चर में सारी भाषाएं कैसे आई क्या हुई फिर पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो do not worry about that. जो हमारा मुद्दा है क्या वो समझ में आ रहा है एवरीवन? क्या हम मुद्दे पे क्लियर है? संस्कृत आर्यंस, जो वैदिक संस्कृत है वो आर्यंस, इंडो आर्यन से निकली है, पहली लैंग्वेज वही थी। या चलिए ऑसम, अभी खत्म हो जाएगी क्लास, फिर ब्रेक हो जाएगा, फिर मस्ती करना, राइट। चलिए तो आगे आते हैं अपने लेट और अपर पालियोलिथिक पे, हमारी, हमारा पालियोलिथिक का आखिरी सेगमेंट। Now late और अपर पालियोलिथिक में जाने से पहले एक छोटा सा, छोटा सा जो है पॉइंट मैं तुमसे कहना चाहूंगा कि जब हम कह रहे हैं अपर पालियोलिथिक, अपर, थोड़ा पेन चेंज कर लूं, अपर पालियोलिथिक या फिर लेट पालियोलिथिक, इसके पहले क्या हम कॉग्निटिव रेवोल्यूशन ला चुके हैं, यानी ये इसको बूस्ट करेगा। तो अपर और लेट में क्या हम और तुम ये समझ सकते हैं, मुझे बताओ क्या हम समझ सकते हैं कि हम काफी समझदार हो चुके हैं। इनफैक्ट अपर पालियोलिथिक में एंटर करते करते we are more like modern man, and technically we want to, और we will all, we, we, we will automatically have some culture over here. अब इसके पहले क्या कल्चर नहीं था? देखो अब कल्चर कायदे से, you know, देखो कल्चर तो वैसे तुमने कुछ भी एट्रीब्यूट कर लिया तो कल्चर है, राइट, कि हाँ तुमने कल्टीवेट कर ली कोई नई हैबिट। बट यहां से जो कल्चर, कल्चरल डेवलपमेंट है, this is enhanced, enriched. For example, for the very first time upper Palaeolithic we will observe art. क्योंकि इस एरा में घुसते हुए सोचो कि चालीस हजार साल पहले, यानी अब हम आ चुके हैं ऑलरेडी चालीस हजार पे खड़े हम लोग, चालीस हजार साल पहले अब जो हम जिस टाइम में एंटर कर रहे हैं which is your upper Palaeolithic, कहां गया माइंड मैप, कहां गया हमारा, Upper Palaeolithic already cognitive revolution हो चुका है। नाउ अपर पालियोलिथिक ये ब्लैंक इसलिए क्योंकि आपको भरना है। I am expecting some art over here, culture over here, right. तो पहले एक बार मैक्रो व्यू ले लेते हैं। अपर पालियोलिथिक में हमारे टूल्स और एडवांस हो जाएंगे and we will be having parallel blades plus burins. ये दो वर्ड याद कर लेते हैं, मतलब इसी में लिख लो अपने मैप में कि पैरेलल ब्लेड्स होंगे और ब्यूरिन्स। ये दो नए टूल पहले भी बनाते थे ब्लेड्स, ऐसा नहीं कि नहीं बनाते थे, लेकिन अब ये टूल्स हम ज्यादा बनाने लगेंगे। ब्लेड पे अब जो है हमारी डिपेंडेंसी ज्यादा होने लगेगी। बहुत ज्यादा स्मार्ट हो चुके हैं हम यहां तक आते आते। 50,000 क्रॉस कर लिया है, राइट, मतलब 50,000 क्रॉस कर लिया। We are like very modern, we can talk, we can actually tell things, right, and we can express ourself, we can understand your expression. ये सारी चीजें यहां होने लगी है। अब ऐसे में ब्लेड और ब्यूरिन, ब्यूरिन क्या होता है? हाँ, let me tell you burin क्या होता है। ब्यूरिन इज एक ऐसा ब्लेड जैसा बनाओ और इसको ऐसा शार्प कर दो यहां पे, this is edge, this is sharp, जैसे कि screw driver, this is burin. Blade क्या होता है? ब्लेड इज लाइक दिस, यहाँ ये शार्प एज है कुछ ऐसा, कभी कभी दोनों साइड भी शार्प हो सकता है। ब्लेड ऐसा लंबा लंबा सा ब्लेड, तो दैट इज ब्लेड। ब्लेड होता है या चाकू का ब्लेड वैसा, तो ब्लेड और ब्यूरिन, दिस इज ब्यूरिन। ये दो चीजें हमको अपर पालियोलिथिक में नजर आती हैं। तो अपर पालियोलिथिक में पैरेलल ब्लेड्स ऑफ ब्यूरिन्स हमको ये नजर आने लगा, और जैसा कि मैंने कहा आर्ट दिखने लगेगा। आइए समझते हैं इस बात को। तो अपर पालियोलिथिक, तो this is the last phase. जैसा कि हमने कहा कि हम काफी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ पे, अ, you know कहानी बढ़ेगी। तो एक और चीज, फ्लिंट इंडस्ट्रीज, लाइम स्टोन का यूजेज चालू हुआ है। फ्लिंट जहां लिखा होगा it is more about limestone. तो लाइमस्टोन का यूजेज चालू होने लगा है। धीरे धीरे हम होलोसीन की तरफ बढ़ने लगे हैं। धीरे धीरे अब टेम्परेचर थोड़ा घटने लगा है, ठीक है। ऑलरेडी ऐसा नहीं कि होलोसीन में एकदम से प्रकट हुआ, टेम्परेचर घटने लगा है। तो ये थोड़ा सा वार्म क्लाइमेट है यहाँ पे। Plus, plus parallel sided blades और ब्यूरिन्स मैंने तुम्हें बताए। एक और चीज नोट करते हैं which is bone tools. Bone के टूल्स। अब देखो ये बोन, बोन को तोड़ के इन्होंने कुछ जो है you know piers करने के लिए बना दिया, ऐसा नीडल जैसा बना दिया है ना। ऐसे घर में जो है नाड़ा वाड़ा डालने के लिए यूज करते हैं इस तरीके का कि हाँ इसमें धागा फंसा दिया, फिर you know swing वगैरह के लिए, स्टिचिंग के लिए यूज करेंगे। तो बोन के टूल्स इस्तेमाल होने लगेंगे। तो पैरेलल साइडेड ब्लेड्स, ब्यूरिन्स और बोन टूल्स। अब बोन टूल्स का थोड़ा सा साइट दो साइट हमको मिलती है, एक करनूल है और एक मुच्छातला चिंतामणि गावी, एक ही नाम है ये, Muchatla Chintamani Gavi. Now this is a beautiful name, beautiful in the sense कि अगर ऐसा करके कोई पूछेगा तो अगर किसी सवाल में लिखा होगा तो तुम कहोगे वाह क्या सवाल है, मुच्छातला चिंतामणि गावी कहाँ पे किससे रिलेटेड है। हाँ तो बोन टूल मिला है उसमें, अपर पालियोलिथिक की साइट है ये, ठीक है। तो बोन टूल करनूल और मुच्छातला चिंतामणि गावी, ये जो है हम यहीं चाहे तो लिख लेंगे। तो माइंड मैप में तुम अपना ये भी लिख लो कि तुम्हें बोन टूल्स भी मिले हैं। देखो I understand तुम्हारा माइंड मैप बहुत गंदा बना है, बट तुम्हारे अपने लिए बना है, किसी को दिखाना नहीं, किसी को बताना नहीं, राइट। इसमें तुमने कहा करनूल, राइट। तुम्हें पढ़ाना ना होता तो मैं भी तुम्हें ना दिखाता, लेकिन आप पढ़ाना है तो वहां दिखाना पड़ता है, मेरी राइटिंग थोड़ी खराब है, राइट। करनूल और जो है ये दूसरा है मुच्छातला चिंतामणि गावी, समझे मित्र, बड़े आगे, राइट। तो मुच्छातला चिंतामणि गावी, टेम्परेचर घटने लगा बोल दिया था क्या, बढ़ने लगा, सॉरी, वो गर्मी आने लगी है तो वो दिमाग में रहता है कि घटने लगा, टेम्परेचर बढ़ने लगा, गर्मी की तरफ धीरे धीरे जा रहे हो। ओके, सो तो हम किधर जा रहे हैं, वापस आते हैं। हमने कहा कि parallel sided blades of burins मिलने लग गए हैं, बोन टूल्स मिलने लग गए हैं। ना बोन टूल्स कहीं ना कहीं हमें यह भी बता रहा है कि अब हम और स्मार्ट हो गए हैं, अब हम खाली पत्थरों पे डिपेंडेंट नहीं है, अब हम बोन पे, वुड पे ज्यादा काम करने लग गए, कार्विंग करने लग गए, right. Okay, plus plus ostrich हुआ करते थे इंडिया में आज से पच्चीस हजार साल पहले। इंडिया में ऑस्ट्रिच भी हुआ करते थे पच्चीस हजार साल पहले तक। ऑस्ट्रिच के जो अंडों के जो शेल होते हैं, राइट, अब हमें ऑस्ट्रिच के अंडों के शेल मिले जिसमें तुम देखो कि ये डिजाइन मारी हुई है। अब देखो कई सारे शेल मिले, हमको पहले लगा डिजाइन मारा हुआ है, बट बाद में हमको रियलाइज हुआ कि वो खुद ही खुरच गया है, कहीं पड़े पड़े खुरच जाते तो डिजाइन बन जाता है। तो सारे शेल सही नहीं थे, बट ये वाला डिजाइन देखो जरा, ये एक ऐसी लाइन है, ये एक ऐसी लाइन है, और कुछ पैरेलल ऐसे इस तरह से बना रखा है। This is engraving, incised design है भाई ये, ये रैंडम खुर्चा नहीं हुआ है, ये प्रॉपर डिजाइन है। यानी अब हम सोचने लग गए हैं कि हाँ कुछ डिजाइन बनाई जा सकती है, बात समझ आ रही है, कुछ बीड बनाया जा सकता है, बीड ऑर्नामेंट भी बना सकते हैं, पहना भी जा सकता है, कोई चीज ऐसे धागे डाल के ऐसे एकदम माला पहन सकते हैं, अच्छा लगेगा, ऐसे दांत के अंदर धागा डाल के ऐसे गले में पहन लो, वाओ। अब ये सब दिमाग में आने लगेगा, ओ ऐसा भी तो कर सकते हैं, सुंदर लगूंगा, राइट। तो ये सारी चीजें दिमाग में आ रही हैं कि now we are actually thinking art.
तो हमें ऑस्ट्रिच की एग शेल पे इस तरह का इंस्क्रिप्शन, इंस्क्रिप्शन नहीं कहना चाहिए, हमें इंसाइज्ड कहना चाहिए कि this is incised ostrich egg shell. हमको ये मिलता है पटने में, तो एक और साइट हो गई, पटने में हमको ऑस्ट्रिच का एग शेल मिल रहा है। ये थोड़ा सा वैलिड साइट है, हमें मिला और जगह भी है, बट बाद में पता चला कि खुरच गया था, राइट। तो कई किताबों में गलत भी लिखा हुआ है। तो तुम एक रटो खाली, पटने, पटने is incised ostrich shell, egg shell. तो पट इनका जो है एगशेल जो है उस पर डिजाइन किया गया है, पटने में मिला है हमको। और हमने चालू कर दी है पेंटिंग। तो अपर पालियोलिथिक में ही पेंटिंग चालू हो गई है ना। Technically, technically painting is the characteristic of, कहां गया हमारा माइंड मैप, कहां गया, वापस आते हैं। Painting is the characteristic of Mesolithic, but हमने पेंटिंग एक्चुअली चालू यहीं कर दी है। तो एक तो देखो ऑस्ट्रिच की हमने बात करी, वहां पे हमें थोड़ी आर्ट दिख गई है, प्लस इसी जगह पे अभी तो मीजोलिथिक आया भी नहीं है। ऐसा नहीं कि मीजोलिथिक में थोड़ा जो है गर्मी पड़ने लगी तो हमें अच्छा लगने लगा और हम पेंटिंग करने लग गए। दोस्त अपर पालियोलिथिक में ही, पालियोलिथिक में ही, पालियोलिथिक खत्म करते करते हमने भीमबेटका में पेंटिंग कर डाली, राइट। कहां गई हमारी पेंटिंग, वापस आते हैं। हाँ, तो हमको पेंटिंग भी मिलने लग गई है। तो पेंटिंग्स अब जनरली जो है जीवन में इस समय सबसे ज्यादा क्या होता है, हंटिंग होता है। तो हम सबसे ज्यादा क्या ड्रॉ करेंगे, हंटिंग सीन्स ड्रॉ करेंगे, अंडरस्टूड। तो इस तरह के कुछ जो है you know जा रहे हैं किसी पे अटैक अटैक करने, इस तरह के पेंटिंग्स बनाने लग गए दीवार पे। अब इसमें तुम देखोगे बड़े बड़े जानवर बना रहे हैं। क्यों बड़ा जानवर दिखा रहे हैं? क्योंकि हमारे दिमाग में हमको लग रहा है जानवर बड़ा है, हमको खा जाता है, राइट। तो हमारा जो परसेप्शन ऑफ the animal है which is like big, plus सोते जागते हमारे सपने में एक ही चीज आते, आज उस जानवर को मार देंगे, आज इसको मार देंगे, हंटिंग में मचा ही देंगे समथिंग। तो हमारा जो main you can say occupation है वो हंटिंग है। बात समझ आ रही है? अब जैसे सोचो कि जो है, आ, जैसे मेरा मेन ऑक्यूपेशन टीचिंग है, राइट। तो अब मैं कहीं भी कुछ भी पढ़ रहा हूंगा तो मैं सोचूंगा हाँ यार ये भी बच्चों को बता देना चाहिए, या मैं वो किताबें लेकर आऊंगा जो चीज में जो मुझे पढ़ाने में और हेल्प करे, जो चीज शायद मैं ज्यादा चीजें तुम लोगों को डिलीवर कर सकूं। तो मेरा पूरा दिमाग वो चलता रहेगा, सोते जाते मैं ये सोचूंगा। बट ये क्या सोचेंगे, सोते जागते ये हंटिंग सोचेंगे। तो क्या ड्रॉ करेंगे, हंटिंग ड्रॉ करेंगे, सबसे ज्यादा हंटिंग ड्रॉ करेंगे। बट ऐसा नहीं कि सिर्फ हंटिंग ड्रॉ करेंगे। अब देखो जो है bison, elephants, tigers, rhinos, boars, जो भी इनको जो है दिख रहा है, और उसमें आगे एनिमल, एनिमल बड़ा बनाएंगे, आदमी को बनाएंगे एकदम लकड़ी जैसा, ये है आदमी। क्यों? क्योंकि जानवर भैया फ्लशी है, बड़ा है, खा जाता है, मार देता है, अंडरस्टूड। लेकिन उसके आगे हम क्या हैं, अभी हम बहुत छोटे हैं, अभी हम सिर्फ जरा से हैं, मे भी शायद किसने बताए थोड़े हैं, राइट। अब हम, हमारा क्या है, परसेप्शन है, हम पेंटिंग देख के डिराइव कर रहे हैं।
बात समझ आ रही है? हो सकता है उनका परसेप्शन ये रहा हो कि हाँ हम क्योंकि पतले हैं तो हम एजाइल हैं तो हम ज्यादा स्ट्रांग हैं, हो सकता है उनका परसेप्शन रहा हो, we don't know, कहीं लिखा तो है नहीं, तो ये हिस्टोरियंस ने डिराइव किया है तो वही मैं तुम्हें बता रहा हूँ। तो फिलहाल, तो फिलहाल तुम देखोगे कि हाँ पेंटिंग्स का भी उद्भव हो चुका है। हालांकि पेंटिंग्स का डिटेल डिस्कशन अभी मीजोलिथिक में करेंगे, वक्त नहीं आया है अभी मीजोलिथिक का, है ना। तो फिलहाल यहां पे पेंटिंग ऑलरेडी चालू हो चुकी है, कहीं ग्रीन पेंटिंग, तो डांसर भी दिख रहे हैं, ओहो यानी डांस भी हो रहा है। अब हमको एक इमेज मिलती है, ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके डांस कर रहे हैं लोग, और एक आदमी यहां पे गिर भी गया डांस करते करते। ये वही वाला डांस है जो डीजे में तुम लोग नहीं पकड़ लेते हो, ट्रेन बना के डांस करने लगते हो, ह्यूमन चेन, राइट, ये वही ह्यूमन चेन वाला डांस है। ये हम लोग आज भी डीजे पे कर रहे हैं, ये तब भी हो रहा था। और ये डांस वाला ग्रीन में बनाते हैं, ग्रीन क्यों? क्योंकि ये मस्ती है, तो सोचो उनको कलर सेंस भी है कि अगर डांसिंग है, मस्ती है तो ग्रीन में बनाओ, अगर हंटिंग है, खतरनाक है तो रेड में बनाओ। ऐसा देखते फील आ जाए रेड है, ओह ये तो खतरनाक चीज है। यहां क्या है, मस्ती हो रही है, ओके तो हाँ भाई यहाँ पे डांस हो रहा है, राइट। तो ये इस तरह के सीन, सोसाइटी के सीन्स, अब ये अभी थोड़ा और डिस्कस करेंगे मीजोलिथिक में, बट हाँ ये सारी चीजें यहाँ पे डेवलप होने ऑलरेडी होना शुरू हो चुकी हैं। इसका बड़ा वर्जन हम देखेंगे मीजोलिथिक, मीजोलिथिक में हमको बहुत पेंटिंग्स मिलने वाली हैं, वहां पे बात करेंगे इसकी। तो फिलहाल आप देखेंगे कि पेंटिंग की शुरुआत भी यहां पे हो चुकी है। तो जैसे भीमबेटका, तो भीमबेटका में एक्चुअली अपर पालियोलिथिक का आपको पेंटिंग मिलता है, बट भीमबेटका में मेनली जो है आगे जाके मीजोलिथिक की पेंटिंग ज्यादा मिलेंगी, हालांकि इसके बाद की पेंटिंग मिलेंगी, बट यस, तो भीमबेटका is the example. अब जैसे करनूल में एक एनिमल टीथ मिला है, जो मैं कह रहा था ना गले में डाल के शायद, शायद इसको एज एन ऑर्नामेंट, क्योंकि उसमें छेद भी है, दांत के अंदर छेद है, एनिमल का दांत है लंबा सा, उसमें छेद है, शायद उसको गले में पहनते थे, करनूल में मिला है। Then similarly Lohanda नाला, लोहंडा नाला में हमको बोन ऑब्जेक्ट और उसके ऊपर कार्विंग कर रखी है, ऐसा कोई डिजाइन डिजाइन बना रखा है। अब हम क्योंकि बहुत पुराना है, we don't know exactly क्या है, तो हो सकता है ये किसी फीमेल फिगराइन का फोटो हो, उसकी मूर्ति बनाई हो, पॉसिबल है, we don't know. या फिर हो सकता है हारपून हो, है ना, वो फिशिंग वगैरह में यूज करते हैं कुछ, तो हारपून भी हो सकता है। पटने में ऑलरेडी मैंने तुम्हें बताया कि हाँ ऑस्ट्रिच का एगशेल मिला है और बीड्स भी मिले हैं, बीड्स यानी कि, यानी कि ऑर्नामेंटेशन, अपने आप को डेकोरेट करना चालू हो चुका है। Then Baghor और एमपी, एमपी में एक जगह है बाघोर, वहां पे हमको you know एक सर्कुलर प्लेटफॉर्म के ऊपर कुछ ट्रायंगुलर स्टोन्स मिले हैं। जैसे आज भी तुम्हारे गांव में अगर तुमने देखा हो कि किसी को बनाते कैसे हैं, ऐसे बनाते हैं।
इस तरह से बनाते हैं। तो ये जो ट्रायंगल है ये इंसान को दर्शाता है या शायद भगवान को दर्शाता है, वी डोंट नो। तो कुछ हमें ऐसे मोटिव्स मिले हैं जिसमें ह्यूमन स्टिक लाइक का है, सॉरी ट्रायंगुलर स्टोन्स का जो है यू नो हमें फॉर्मेशन दिख रहा है और शायद, शायद इसकी पूजा होती थी, वी डोंट नो पूजा होती थी कि नहीं होती थी। क्या होता है कि कई बार हम लोग रिलेट करते हैं आज की प्रैक्टिसेस से, आज जो हमारी ट्राइब्स हैं वो किस तरह से प्रैक्टिस करती हैं। तो हमारी जो ट्राइब्स हैं कोल और बैगा, ये आज भी ऐसे ट्रायंगल्स को फीमेल गॉडेस मान के पूजा करती हैं, यानी कि शायद उस समय भी पूजा इस तरह की होती रही होगी, राइट। उस समय हो सकता है पूजा होती है, वी डोंट नो, है ना। ऐसी कोई रिलीजियस प्रैक्टिस प्रिडिक्ट कर पाना थोड़ा पॉसिबल नहीं है। ओके, अभी मीजोलिथिक पेंटिंग की और बात करेंगे। सिमिलरली लाखुदियार केव्स, लाखुदियार केव्स उत्तराखंड में, अभी मैं तुम्हें डांस वाली फोटो दिखा रहा था, तो वो hand linked dancing human figures ये मिल रहे हैं यहाँ पे, राइट। तो यानी कि हम कल्चर में अपर पालियोलिथिक एरा में ही आगे बढ़ चुके हैं, ऑलरेडी हम पेंटिंग वेंटिंग करना चालू कर चुके हैं। अब यहाँ पे देखो ऑलरेडी ये जो साइट्स हैं ये ध्यान में रख लो, इससे ज्यादा कुछ और साइट ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है। हर साइट पे क्या है ये भी तुम्हें पता है, this is more than enough. पटने की तुमने ऑलरेडी बात समझ ली है, दैट्स इट, इससे ज्यादा साइट हम इसमें नहीं पढ़ेंगे। तो इसी के साथ हमने पालियोलिथिक खत्म कर लिया है, राइट। पालियोलिथिक में लोअर मिडिल अपर हमने फिनिश कर लिया है। एक बार जरा समराइज करते हैं, देखते हैं तुम्हें कितनी कहानी याद है। ओके, नहीं एक मिनट जो है पहले, अ, पहले अपर पालियोलिथिक फाइनल बात कर लेते हैं, कंसोलिडेट कर लेते हैं। अपर पालियोलिथिक, अपर पालियोलिथिक में हमने टूल्स में डेवलपमेंट देखा है। बताइए आप लोग, बताइए क्या टूल्स में डेवलपमेंट है। एक तो स्टोन टूल्स में डेवलपमेंट देखा है हमने कि हाँ जो है यहाँ पे पैरेलल ब्लेड्स, ये देख सकते हो पैरेलल ब्लेड्स और ब्यूरेंस, ये डेवलपमेंट देखा हमने। उसके अलावा टूल्स में हमने देखा कि बोन टूल का इस्तेमाल होने लगा है, जिसमें हमने दो नाम कर्नूल और मुच्चातला चिंतामणि गावी एमसीजी ऐसा करके लिख दिया हमने। इसके अलावा हमने बात करी आर्ट की। आर्ट में एक तो ऑस्ट्रिच का एगशेल हमने कहा पटने में महाराष्ट्र में है, और दूसरा, दूसरा हमने बात करी कि जो है, अ, इसके साथ साथ हमने बात करी कि हमें पेंटिंग्स मिल रही हैं। पेंटिंग जैसे कि भीमबेटका भी है, लाखुदियार भी है, एंड देन लोहंडा नाला, देन जो है Bagor and all those examples. तो ये हमने फाइनल डिस्कशन यहाँ पे किया है। गुड गुड वेरी गुड, जो है आप लोग भी बता पा रहे हैं, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो इसी के साथ हमने पेलियोलिथिक, पालियोलिथिक जो है कंक्लूड कर लिया है, राइट। तो एक बार फाइनल कंक्लूजन को देख लें।
ओके, सो, uh, इसको एक बार क्लियर कर लेते हैं। और ओके, यहाँ तक हम सारे लोग साथ में, कोई ऐसा है जो खो गया? ओ, एक बहुत ही अच्छा सवाल बीच में रह गया, लेवल वाइज टेक्निक। ओके, अब आते हैं लेवल वाइज टेक्निक पे, अब आते हैं, ठीक है, पर पहले एक बार कंक्लूड कर लेते हैं पालियोलिथिक को। सुनाओ, तो हमें याद आया कि हाँ देखो हम बात कर रहे हैं पालियोलिथिक की, ठीक है, खाली इस पार्ट पे फोकस करो। पालियोलिथिक हमने बोला, और बताओ पीछे पीछे की क्या है। एक तो प्लीस्टोसीन एरा चल रहा है, वो हम पीछे जानते हैं, ठंड बहुत है, आइस एजेस चल रही हैं और यहां से टेम्परेचर बढ़ने लगेगा। पालियोलिथिक में हमने कहा कि भाई hunting and gathering is the main thing, hunting gathering और band society and stone tools, कोई घर नहीं कोई बार नहीं, राइट। ये सारी चीजें हमने यहां पे बात करी। How they know about colour, अरे कल, कलर ऐसा, अगर ये बताओ मुझे, अगर स्कूल में, स्कूल में हमें कलर ना सिखाया जाता तो क्या हम ग्रीन को पहचानते नहीं क्या? नाम जरूरी थोड़े कि हर चीज को नाम दे ही दिया जाए, कहते हैं ना हर रिश्ते को नाम नहीं देना चाहिए, वैसे ही हर, हर कलर को नाम दे दिया जाए ऐसा जरूरी थोड़ा है। तुमने नाम दी हो, और by the way, by the way do not underestimate them. जो उस तरह की पेंटिंग कर सकता है, जो फ्लेक टूल फिगर आउट कर सकता है, जो लैंग्वेज फिगर आउट कर सकता है, तुम्हें क्या लग रहा है कि वो तुम अंडर एस्टिमेट क्यों कर रहे हो कि हाँ वो कलर कैसे जा रहे हैं, तो बहुत ही बेसिक चीज हो गई, राइट। उसने जीना सीख लिया है तो कलर कौन सी बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो जो है अंडर एस्टिमेट मत करो, ठीक है। ओके, तो फिलहाल hunting gathering band society stone tools. देखो हम और तुम ना बहुत ही कंफर्टेबल कन्वीनियंट माहौल में रहते हैं, यहाँ पे जान पे बनी हुई है कि दो दिन खाना नहीं आएगा, हंटिंग नहीं होगी तो कैसे जिएंगे, right. So they understand things very very well. Okay, so okay, so जो है दो चीजें, हाँ बिल्कुल सही, फायर की एक बात और रह गई। ओके, सो नाउ तो एक बार जल्दी से कंक्लूड करते हैं इसको। लोअर पालियोलिथिक, लोअर पालियोलिथिक में एक बार हमने बात करी, जस्ट अ सेकेंड। ओके, तो लोअर पालियोलिथिक में हमने कहा कोर टूल्स इस्तेमाल कर रहे हैं हम, ये दो मिलियन से इसको दो मिलियन कर देते हैं ताकि कंफ्यूजन ही खत्म हो जाए। दो मिलियन से एक लाख चालीस हजार तक कोर टूल्स में हमने कहा कि आप लोग बताते जाइए, टाइप करते रहिए। हैंड एक्स होगा, और क्या होगा, चॉपर होगा, और क्या होगा, क्लीवर होगा, राइट। ये मेन कोर टूल्स हम इस्तेमाल कर रहे हैं। क्वार्ट्जाइट के स्टोन्स हैं, यस। हमने बात करी कि बोरी, हंसगी, हंसगी के साथ साथ ईसमपुर, और एक और साइट तुम्हें ऑलरेडी रटी हुई है, वो है हथनौरा एंड डिडवाना। तीन चार साइट हम ध्यान रखेंगे, बस छोड़ देंगे। तो ये था हमारा lower palaeolithic. Then middle palaeolithic, हम कुछ मिस तो नहीं कर रहे। तो मिडिल पालियोलिथिक में हमने कहा हम इस्तेमाल करेंगे फ्लेक टूल्स, और इसमें ऐड किया हमने मेनली स्क्रेपर्स।
pointers, right, middle Palaeolithic में। और दूसरा, अच्छा इसी में लेवलॉइज टेक्निक की बात कर लेते हैं कि जब हमने फ्लेक टूल इस्तेमाल किया तो बहुत सारी टेक्निक बनी, हम आज इसको नाम दे देते हैं, लोगों ने फिगर आउट कर लिया, राइट, लेवलॉइज टेक्निक। लेवलॉइज टेक्निक में क्या होता है कि तुम पहले किसी कोर के ऊपर उसको जो करना है कर लेते हो, है ना, इसको खोद दिया तुमने, एक हथौड़ा मार मार के इसमें जगह बना ली, जिस तरह का तुम्हें शेप चाहिए तुमने शेप बना लिया, राइट, इधर से भी तुम्हें अगर क्लीन करना है क्लीन कर दिया, और उसके बाद यहाँ पे हैमर मार के इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे हैमर मार के इस पार्ट को अलग कर लिया। देखो ना तुम्हें बनाना है, राइट, पत्थर बनाना तो है नहीं, तो टेंशन की बात बहुत है नहीं। तो ये जो अलग कर दिया, अब ये जो टूल बना, this is your flake tool, कि फ्लेक को पहले ड्रेसिंग कोर के ऊपर ही कर दिया, पत्थर के ऊपर ड्रेसिंग कर दी, फिर अलग निकाल दिया, तो इसे टॉर्टॉइज भी कहते हैं कि आपने कुछ टॉर्टॉइज जैसा अलग कर दिया, राइट। तो ये जो आपने फ्लेक अलग किया है, ये जिस टेक्निक से अलग हुआ है या जो बनाने की जो टेक्निक है, this is Levallois technique. कहां पे इस्तेमाल करी हमने ये? यह हमने इस्तेमाल करी मिडिल पालियोलिथिक में, राइट। प्लस मिडिल पालियोलिथिक में एक और चीज हमने जानी, which was cognitive revolution, languages की हमने बात करी। इसकी साइट्स अगर हम देखें तो दो हमें ध्यान है, नेवासा और लूनी, दो मेन है, ठीक है, बाकी पोटवार नर्मदा ध्यान रखना रख सकते हो। अब यहां तक हम काफी समझदार हो चुके हैं, हम बात करने लगे अपर पालियोलिथिक की। अपर पालियोलिथिक जो है यहीं पे लिख लेते हैं। अपर पालियोलिथिक में आते आते जो है we are talking about parallel blades, बताइए आप लोग, ब्यूरिन्स एंड आर्ट। आर्ट में ऑस्ट्रिच का एगशेल और भीमबेटका पेंटिंग्स प्लस बोन टूल्स, ये सारी चीजें यहाँ पे आ गई। ऑर्नामेंटेशन, बीट्स, ये सारी चीजें हमने यहाँ पे अपर पालियोलिथिक में सीखी। ओके, हाँ, तो नाउ अगर हम सारे लोग साथ में हैं तो कहानी और आगे बढ़ाते हैं, बात करते हैं मीजोलिथिक की। या एक और बात, हाँ वेरी गुड, बहुत सही, आपके कमेंट्स में डांस की बात करी आपने। डांस जो है तुम्हें यहीं पे समझना पड़ेगा, डांस बिना म्यूजिक के नहीं हो रहा होगा, कहीं पे कुछ बजा भी रहे होंगे लोग। तो डांस और म्यूजिक जो है, डांस और म्यूजिक तुम्हारे you know technology पे डिपेंड नहीं करता। कहते हैं ना जो म्यूजिक है वो आत्मा की आवाज है, तो हम उस समय भी राइट जो है you know कैसे भी गाते होंगे, वाह वाह, जैसे भी you know folk songs होते हैं उनकी, जैसे भी गाने होते होंगे, right, and they were dancing. तो भले ये you know classical dance नहीं है, but they knew how to dance, they danced, right. Plus of course गाना भी गाते होंगे, प्लस ऑफ कोर्स कुछ बजाते भी होंगे, है ना, ये कहीं ना कुछ you know drum व्रम फिगर आउट कर लिया होगा। तो एक और पेंटिंग है जिसमें कुछ एक जो है वो परकशन इंस्ट्रूमेंट जो नहीं होता, जो you know खाल उन्होंने लगा दी, ढोलक बजाई जा रही है, राइट, तो वो उस तरह से कुछ बजाया भी जा रहा है। That means they knew music, और रिदम ही तो क्रिएट करना है, तो rhythmic music, rhythmic dance they knew and they were doing this. Okay, so जो है expression of feeling in dancing, yes, expression of feeling in dancing. तो यहाँ तक अगर हम सारे लोग साथ में तो कहानी और आगे, आगे बढ़ाते हैं। Quick thumbs up by everyone so that I know कि I can go ahead. Habitation cum factory, ऐसी जगह जहाँ आप रह भी रहे हैं और वहीं पे पत्थर भी अवेलेबल है, तो आप उसके टूल्स भी बना रहे हैं, तो वो भी फायर, फायर यहाँ तक आते आते आपने फायर भी फिगर आउट कर दी है ठीक से। फायर तो पहले भी पता था, लेकिन हाँ ये जो, ये जो जोन है इसके बीच में फायर भी, एग्जैक्टली we don't know, लेकिन हाँ इसके बीच में फायर भी फिगर आउट हो गई है। Modern human being first appeared in upper palaeolithic. 50,000 तक आते आते आप काफी हद तक मॉडर्न हो चुके हैं, राइट। ऐसा कोई क्लियर कट एरा नहीं कहा जाता कि यहाँ से यहाँ है या नहीं है, but 50,000 is a good point जहाँ पे आपने बोलना शुरू कर दिया है। या मेक सेंस एवरीवन, ग्रेट। चलिए तो कहानी और आगे बढ़ाते हैं, मीजोलिथिक की बात करते हैं। ओके, अच्छा बाय the way जो है एक डाउट फीचर, आज का डाउट फीचर ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, बट I think कल से हम लोग शायद उसे शुरू कर पाएँगे, जहाँ पे आप अपना रेलेवेंट डाउट जो भी आपको लग रहा है कि ये रह गया है आप पूछ सकते हैं। Now again जो है जो पेंटिंग है इसका कुछ रिलीजियस कनोटेशन हो सकता है, बट सोसाइटी में कुछ चीजें प्रिडिक्ट कर पाना ऑन the basis, अब टूल मिला है, टूल मिला है, अब इसे कैसे बताएँ कि धर्म की पूजा हो, धर्म था नहीं था, पूजा होती थी नहीं होती थी, बताना बहुत मुश्किल है, बात समझ में आ रही है, बहुत मुश्किल है। तो सोसाइटी की कुछ बातें, जैसे फॉर एग्जांपल अगेन मैटरनल है कि पैटर्नल है, राइट, मम्मी की ज्यादा चलती थी, पापा की ज्यादा चलती थी, we don't know, कैसे प्रिडिक्ट करें, कुछ लिखा ही नहीं है, मिला क्या है टूल, तो बड़ा मुश्किल है बता पाना, ठीक है। तो ये हैं कुछ इश्यूज जो है यहाँ पे हैं इस तरह से। क्लोथिंग अगेन वो जो है you know जब वो ये पाल, ये कोर टूल वाला जो एरिया है, clothing is a very very basic thing, it's as basic as जो है आपका, आ, खाना खाना, राइट। तो वो बेसिकली क्लोथिंग इसलिए नहीं करना कि सामने वाला देखेगा तो you know अच्छा नहीं लग रहा है, सुंदर लगना चाहिए, इसलिए करना है कि टेम्परेचर बहुत कम है, बहुत ठंड पड़ रही है, तो कुछ अपने आप को ओढ़ना है। और वो धीरे धीरे you know जब तुम करोगे तो तुम फिगर आउट कर लोगे कि इसको बाँध देते हैं, स्टिच कर लेते हैं, you know धोती टाइप लपेट देते हैं, लंगोट टाइप लपेट देते हैं, वो धीरे धीरे तुम फिगर आउट कर लोगे, राइट। तो वो भी बहुत ही बेसिक चीज़ है और वो यहीं पे आपने फिगर आउट कर दी होगी, ऐसा कोई इसका भी कोई you know time period नहीं है। जैसे आइस एज मूवी अगर आपने ऑब्जर्व करा हो तो उसमें भी उन्होंने कपड़े वपड़े सब पहने हुए हैं, एंड जो है अगेन जैसे मैंने कहा बेसिक है, वहीं से हो जाएगा। क्लास के नोट्स आपको मिल जाएँगे, जो है ये क्लास की नोट्स की टेंशन मत लो, रफ नोट्स तुम बना रहे होगे, that is good enough. चलिए ओके, कहानी और आगे बढ़ाते हैं। तो ये history, pre history, proto history already बता चुका हूं। इसमें एक पॉइंट और है जो ऐड करना वैदिक वाला, बट अभी वक्त नहीं आया, ठीक है, आगे ऐड करूँगा। सो, अब मौसम बदल चुका है, ठीक है। अब, अब तक जो हमारा झगड़ा था मेजर, राइट, अब वो कह रहा है अरे भाई दोस्त तू मेरा, कहाँ भिड़े जा रहा है, क्यों लड़ाई कर रहा है। तो आइए जरा समझते हैं क्या हो रहा है। तो वी आर एंटरिंग मीजोलिथिक, ठीक है। वक्त आ चुका है इस पॉइंट पे एंटर करने का जहाँ पे हम कह रहे हैं कि होलोसीन चालू हो रहा है और टेम्परेचर बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, घट नहीं रहा, गर्मी हो रही है, ठीक है, गर्म, आइस एज नहीं रहा, वार्म हो गया है।
ठीक है, तो मीजोलिथिक में हम एंट्री कर रहे हैं, दिस इज 10,000 बीसी और ये 6000 बीसी तक चलने वाला है। नाउ मीजोलिथिक क्लाइमेट चेंज हो चुका है और क्लाइमेट चेंज की वजह से आपका फ्लोरा फौना भी चेंज हो चुका है, राइट, है ना। आपके पेड़ पौधे, बहुत सारी घासें होने लग गई हैं, बहुत सारी जंगली घासें होने लग गई हैं, और हमें पता चला जंगली घास देखते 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 पता चलेगा एक दिन कि उसी में गेहूँ निकल आएगा, बाड़ले निकल आएगा। बट फिलहाल तो हमें क्या दिखेगा कि आपके जानवर भी बदल गए। अब हम, हम लोग जो प्रिपेयर्ड थे वो बड़े हाथी को मारने के लिए प्रिपेयर्ड थे, मैमथ का शिकार करते थे, पर मैमथ को मारने निकले थे और आ गया सामने खरगोश। ओहो, अब क्या किया जाए, इस खरगोश को कैसे मारा जाए। अब खरगोश तेजी से भाग रहा है, अब इस भाले से, या बेसिकली भाला भी नहीं कहना चाहिए, इस लेट से हैंड एक्स से, राइट, या इस ब्लेड से, अब मैं उसके पीछे कहाँ तक दौड़ूँगा। तो it is not possible to kill one agile animal. अब वो हिरन है, अब हिरन के पीछे दौड़े पड़ा, हिरन मुझसे ज्यादा तेज दौड़ रहा है, मुझे समझ में आया स्पीड में तो हिरन को मैं नहीं हरा सकता, राइट, हिरन बहुत तेज भागेगा, मैं नहीं पकड़ पाऊँगा, राइट, है ना, जो है दिक्कत होगी। तो फिलहाल now I have to think again. And एक और चीज मुझे यहाँ पे रियलाइज होगी विद दिस थिंग कि पहली बात तो मुझे टेक्नोलॉजी में कुछ मॉडिफिकेशन चाहिए। दूसरा एक बड़ा रियलाइजेशन है दुआ, है ना, कहते हैं ना दुआ में याद रखना, हाँ तो वही दुआ है, नहीं वो दुआ नहीं है, this is domestication of animals. दुआ क्या है कि मैं किसी जानवर को शिकार करने गया, मारने गया, और वो थी कोई जानवर था, राइट, तो मैं यू नो एकदम जा रहा हूँ और एकदम मारने ही जा रहा हूँ, राइट, एकदम भाला लेके पहुँच ही गया, है ना, या जो भी अपने पास ब्लेड लेट था वो पहुँच गया, पर वो भागा ही नहीं। And now this was very shocking, भागा क्यों नहीं, राइट, ये भाग सकता था। अब मुझे आता ही नहीं है कि हाँ जब वो भागे ना तो मारे कैसे, बात समझ में आ रही है। मुझे आदत है कि वो भागे तो मैं मारता हूँ, लेकिन वो भाग ही नहीं रहता हूँ, कैसे मारूं, तो अब मैं क्या करूँगा। अब मुझे रियलाइज होगा यार इसे फिर क्यों ही मारो, इतना प्यारा जानवर है, इसे लेके चलो। तो अब उसे मैं लेकर घर आ जाऊँगा। मे बी दैट जानवर is sheep, maybe that, that animal is goat, और, और मैं इसको बाँध लूँगा। फिर से देखते हैं, तो हम बात कर रहे हैं मीजोलिथिक की। Mesolithic, first thing what we are discussing is कि पहली चीज जो मुझे इंपॉर्टेंट लग रही है वो है, यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो लग रही है वो है domestication of animals. Domestication of animals. No, domestication of animal तो मुझे बताओ, ध्यान से सोचो कि डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल जो मैं गोट लेकर आ गया हूँ या शीप लेकर आ गया हूँ, क्या मैं इसे बाँध के रख सकता हूँ?
क्या मैं इसे आज ना मारूं चलेगा? क्या मैं इसे दस दिन मारूं चलेगा? दस दिन बाद मारूं चलेगा? क्या मैं इसे सौ दिन बाद, अच्छा I am really sorry for this crude behaviour, right, हम ऐसे मारने पीटने की बातें कर रहे हैं क्योंकि हम सर्वाइवल की बात कर रहे हैं, राइट। और जब मेरे तुम्हारे सर्वाइवल की बात होगी, हम लोग उस जमाने में होंगे तो हम हंटिंग ही कर रहे होंगे, राइट। तो हम इसी तरह की बातें कर रहे होंगे, हम सपने में यही सोच रहे होंगे, यही पेंटिंग कर रहे होंगे, राइट। तो हम उस जोन में हैं, ठीक है। तो do not take it personally sir मैं तो वेजिटेरियन हूँ, कैसी बात कर दी आपने, है ना? ऑप्शन नहीं है यहाँ पे वेजिटेरियन है option, but tough to be vegetarian over there, right. चलो सुनो ध्यान से। तो नाउ ये जो गोट है, इस गोट को अगर मैं लेट से दो साल बाद ही मारूं चलेगा ना, तो मुझे ध्यान से बताओ कि ये जो गोट है क्या ये स्टोरेज ऑफ फूड है? और क्या इसके बाद मैं सांस लूंगा? आ, अब मेरी जो you know dependency थी हंटिंग और गैदरिंग पे, क्या वो डिपेंडेंसी एकदम से कम हो गई? हो गई कि नहीं हो गई? पहले था कि मान लो मैं you know fruits gather करके लेकर आया, बट मैक्सिमम एक हफ्ते में खराब हो जाएंगे वो फ्रूट्स, खराब हो गए, बेकार हो गए, या तो खा के खत्म करूं या फेंका गया हो, राइट। अगर किसी एनिमल को हंट करके तुम मार ले, ले आए तो तुम्हें एक दो दिन में उसे फिनिश करना पड़ेगा ना, वरना सड़ जाएगा, मतलब फिर तुम खाओगे बीमार पड़ जाओगे, तो you can't do it. तो अब तक तुम you know ये था कि डेली वेजेस पे था कि भाई रोज जाओ पकड़ के लाओ खाओ, तो मैक्सिमम एक हफ्ता चल सकता था, डेढ़ हफ्ता चल सकता था, इससे ज्यादा, इससे ज्यादा जो है पॉसिबिलिटी नहीं थी। बट अब, अब विद this thing Mesolithic कहानी बदल चुकी है। डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल, ये स्टोरेज ऑफ फूड है, मेरी डिपेंडेंसी कंपैरेटिवली कम हो चुकी है, मुझे कहीं अच्छा लगेगा। नाउ इसकी वजह से मेरे जीवन में दो बदलाव आएंगे। Now I will become hunting और गैदरिंग क्या मैं छोड़ दूंगा? अरे नहीं भाई, ये तो बेसिक है, हंटिंग गैदरिंग तो हम करते ही रहेंगे, बट एक और चीज मेरे साथ जुड़ जाएगी मेरे जीवन में, I will become pastoral, चरवाहा बन जाऊंगा मैं, क्योंकि ये जो गोट और शीप जो मैं लेकर आया हूं इनको भी तो ले जाके खिलाना पड़ेगा ना, राइट, इनको ले जाके खाना खिलाना पड़ेगा, तो ये बेसिकली जो है इनको जो है, अ, संभालना पड़ेगा। तो नाउ मैं पेस्टोरल हो जाऊंगा। अब मुझे बताओ कि जब हम शिकार करने जाएंगे और शिकार करते करते वो you know दो किलोमीटर चार किलोमीटर निकल गए या लेट से दस किलोमीटर निकल गए, क्या वापस आना पड़ेगा? आना पड़ेगा क्या वापस? अब तो आना पड़ेगा, क्योंकि खूंटे पे जानवरों को बांध के गए, राइट। तो पहले जो हम लोग भाग जाते थे, है ना, अब हमें वापस आना पड़ेगा, इनके पास आना पड़ेगा। तो this domestication of animal will lead to, word पे ध्यान दो, टेम्परेरी सेटलमेंट। क्योंकि अगर मजबूरी हो गई तो मैं इनको ले जाकर कहीं और साथ में कहीं और बांध सकता हूं, पॉसिबल तो है, बट, बट ऐसा रोज नहीं कर सकता। तो हाँ, परमानेंट सेटलमेंट नहीं है, बट हाँ टेम्परेरी सेटलमेंट हो गया, अब मुझे रुकना पड़ेगा, अब मुझे वापस आना पड़ेगा, राइट। तो मेरी कहानी जो you know पहले एकदम से, एकदम से ही, अ, you know migrate कर रहा था मैं, अब वो थोड़ी थमी है, थोड़ी थमी है, जीवन में थोड़ी सी राहत की सांस ली है मैंने कि हाँ जो है टेम्परेरी सेटलमेंट तक हम लोग पहुंच चुके हैं।
टेम्परेरी सेटलमेंट में ऑफकोर्स थोड़ा सा पॉपुलेशन भी यहाँ पे बढ़ेगी, क्योंकि स्टोरेज ऑफ फूड बढ़ रहा है, तो मैं कह सकता हूँ कि पॉपुलेशन भी ऐसा बहुत एकदम एक्सपैंड नहीं कर जाएगी, बट आप पीछे से तो पॉपुलेशन भी धीरे धीरे बढ़ने लगेगी, बट अभी सिग्निफिकेंट इंपैक्ट नहीं आया, पॉपुलेशन भी बढ़ेगी यहाँ पर। इसकी वजह से कल्चर के ऊपर भी फर्क पड़ने लगेगा, ठीक है, कल्चरल इंपैक्ट देखेंगे अभी। नाउ यहां पर एक और जो डेवलपमेंट होगा वो मेरे होगा टूल्स में। जो मैं टूल इस्तेमाल कर रहा हूं, यहां पर एक नए तरीके के टूल्स आएंगे which are called as microliths. अभी दिखाता हूं कैसे, फोटो दिखाऊंगा, ठीक है। माइक्रोलिथ्स, वैसे मेरी राइटिंग इतनी बुरी भी नहीं है, पढ़ने में तो आ ही रही है, नहीं आ रही क्या? माइक्रोलिथ्स है ना, माइक्रोलिथिक बोलते हैं, माइक्रोलिथ्स, राइट। माइक्रो मतलब छोटा, लिथ मतलब पत्थर, छोटा छोटा पत्थर, राइट। तो ये these are like very small, micro, very small stones. अब इनका फायदा क्या है? अब वो जो खरगोश भाग रहा था, राइट, अब मैं एक छोटा सा पत्थर बनाऊं, उसमें वो लगाऊं, क्या बोलते हैं, डंडा लगा दूं और फिर उसको मार दूं, तो नाउ अब वो कितना भी तेज भागे, अब मैं उसे तेजी से मार सकता हूं, राइट। मैं तीर बना सकता हूं, मैं भाला बना सकता हूं। तो नाउ दिस स्मॉल स्मॉल जो है you know stone will actually change my hunting attitude, hunting style. बात समझ आ रही है? हंटिंग स्टाइल ही बदल जाएगी मेरी, क्योंकि अब मेरे पास माइक्रोलिथ आ चुका है। तो मेरी सोसाइटी ओवरऑल, मेरा इकोसिस्टम, कहानी बदल चुकी है in this Mesolithic era. Plus plus यहां पे ये जो जंगली घास मैं ऑब्जर्व कर रहा हूं, थोड़ा थोड़ा, हालांकि मैं लिख दे रहा हूं बट तुम इग्नोर मार देना, प्रिमिटिव एग्रीकल्चर भी मैं सीखूंगा। थोड़ा थोड़ा समझ में आने लगेगा कि हाँ you know जो है ये आम फेंको तो गुठली से you know निकल आता है कुछ पेड़, थोड़ा थोड़ा समझ में आने लगेगा। इसीलिए प्रिमिटिव कह रहे हैं, एग्रीकल्चर नहीं कह रहे, प्रिमिटिव कह रहे हैं इसको। या चलो, तो ये थोड़ा सा अच्छा समय हमारे पास आ गया है। आ, हमने बात करी मीजोलिथिक में डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल मेन है, माइक्रोलिथ की एंट्री क्योंकि कहानी बदल चुकी है, domestication of animal is also storage of food, plus उसका इंपैक्ट पॉपुलेशन में पड़ेगा, हमारा आर्ट एंड कल्चर और डेवलप होने लगेगा। टेम्परेरी सेटलमेंट में हम लोग रहने लगेंगे। जब हम रहने लगेंगे तो अब हमारे लिए ऑर्नामेंटेशन वगैरह और मैटर करता है। In fact now we will like observe each other, तो तुम्हारी सुंदरता है ना, थोड़ा सा मेकअप वेकअप करो तो ऑर्नामेंटेशन मैटर करेगा, बरियल दिखने लगेगा, बरियल। तो ये नई चीजें हमारी कल्चर में जुड़ने लगेंगी, बरियल, ऑर्नामेंटेशन, ये सब अब, अब हम डेवलप हो रहे हैं, अब हम पहुंच रहे हैं धीरे धीरे सोसाइटी की तरफ। चलिए ओके, सो जो है हम बात कर रहे हैं ये, हाँ, तो मीजोलिथिक, तो मीजोलिथिक बात कर रहे हैं। तो मीजोलिथिक में अगर हम देखें तो बात कर रहे हैं।